जी चलिए, स्वागत है आप लोगों का अड्डा 24/7 के चैनल पे। और आपको पता है कि बिहार में एस्टेट के अंदर जो हिस्ट्री का पोर्शन है आपका, उस हिस्ट्री में आपको क्या पढ़ना है, तो बेसिकली आपको पढ़नी है वर्ल्ड हिस्ट्री। ठीक, अब इसके सिलेबस पे मैं ऑलरेडी आपसे चर्चा कर लिया था और एक टॉपिक यानी ज्योग्राफिकल डिस्कवरी का जो टॉपिक है, है ना, वो हम आपको डेमो के तौर पे दे भी चुके थे, भौगोलिक खोजों वाला, जिसमें मैंने बताया कि दुनिया में किस तरीके से रेनेसा के दौर में आकर क्या होने लगा, चारों तरफ नए नए देशों की खोज की जाने लगी, नए रास्तों की खोज की जाने लगी। और उसी क्रम में वास्को डी गामा ने भारत की खोज की, कोलंबस ने अमेरिका की खोज की, मैगलन ने पूरी दुनिया का चक्कर लगाया। अमेरिका में खासकर जाकर क्या होता है कि अमेरिगो वेस्पुसी, अमेरिगो वेस्पुच्ची ये स्पेन से था और जब ये जाता है तो इसने अमेरिका का क्या किया, इसके नाम पर अमेरिका का नाम क्या पड़ता है, अमेरिका पड़ता है। ठीक, अमेरिका के जो मूल निवासी थे, अमेरिका के जो मूल निवासी थे उनको नाम क्या दिया गया, उनको नाम दिया गया रेड इंडियन का। ठीक है, अमेरिका के जो मूल निवासी थे उन्हें नाम क्या दिया गया, रेड इंडियन का नाम दिया गया। और धीरे धीरे अमेरिका में यूरोप की बाकी जो शक्तियां थीं, चाहे वो ब्रिटेन हो, फ्रांस हो, ठीक है, डचेज हो, इन लोगों ने अमेरिका में अपने अपने जो है वो फैक्ट्रीज ओपन करना शुरू हुए। धीरे धीरे ब्रिटेन ने क्या किया, अमेरिका को अपना पूरी तरह से क्या कर लिया, कॉलोनी बना लिया, है ना। ब्रिटेन ने अमेरिका में क्या किया, अमेरिका को अपनी कॉलोनी बनाया, उपनिवेश बनाया और एक के बाद एक करते करते कुल तेरह कॉलोनीज जो है वो वहां पर क्या हो गई, बस गई। तेरह कॉलोनीज वहां पर क्या हो गई थी, बस गई थी। ठीक, जैसे जैसे समय आगे बीतेगा, जैसे जैसे समय आगे बीतेगा, आप देखोगे कि अमेरिका में क्या होगा, ब्रिटिश सरकार के विरोध में वहां पर एक आंदोलन छिड़ जाएगा, वहां पर एक क्रांति हो जाएगी। उस क्रांति को हम क्या बोलते हैं, उस क्रांति को हम बोलते हैं अमेरिकी क्रांति। अब देखिए, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है, अमेरिकन रेवोल्यूशन, और यहां से आपको डायरेक्ट सवाल मिलेंगे, ठीक, आने ही आने हैं, हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो मैं आपसे अमेरिकन रेवोल्यूशन, आज मैं आपको दो टॉपिक कराऊंगा, एक अमेरिकन रेवोल्यूशन और दूसरा टॉपिक हम पढ़ेंगे फ्रेंच रेवोल्यूशन, क्योंकि दोनों एक दूसरे से क्या हैं, काफी हद तक रिलेट करते हैं और दोनों एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यहां से आपको तीन से चार सवाल दोनों टॉपिक से पांच सवाल कम से कम मिलेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। अब अगर आपने डेमो क्लास देखी होगी तो ये वाला टॉपिक हम लोगों ने डिस्कस ऑलरेडी कर रखा है, जिसमें हमने आपसे भौगोलिक खोजों पर चर्चा की थी। मैंने आपको बता रखा था कि किस तरीके से वहां पर चीजों को डिस्कवर किया गया। 1453 में कॉन्स्टेंटिनोपल के पतन के बाद ये सारी की सारी प्रक्रिया क्या होगी, स्टार्ट होगी। तो यहां तक हमने ऑलरेडी चर्चा आपसे कर ली थी। आज हम जो टॉपिक पढ़ेंगे उस टॉपिक का नाम क्या है बेटा, उस टॉपिक का नाम है अमेरिकन रेवोल्यूशन, ठीक है। सुनते चलना ध्यान से, जहां जहां हाईलाइट करूंगा कि यह सवाल पूछा जा सकता है उसको तुरंत या तो नोट कर लो या अच्छे से सुन लो, ताकि तुम एग्जाम तक क्या कर सको, उसको अपने दिमाग में रख सको, ठीक। तो अगर आपकी आज्ञा हो तो बता दीजिए एक बार, हम शुरू करें क्लास, बताइए शुरू की जाए क्लास, बोलिए स्टार्ट किया जाए। <clears throat> जी जी जी, नमस्कार सभी लोगों को, नमस्कार सभी लोगों का स्वागत। बताइए स्टार्ट करें? ठीक है, चलो। सबसे पहली बात तो देखो क्या है, तुमको मैप समझना पड़ेगा कि अगर आप वर्ल्ड का मैप देखोगे तो उस वर्ल्ड के मैप में आपको दो चीजें समझ में आ जाती हैं। क्या समझ में आ जाती हैं कि इनकी जो भौगोलिक दूरी थी वो बहुत क्या थी, अधिक थी, है ना। इनकी भौगोलिक दूरी क्या थी, बहुत ही अधिक थी, ठीक है। सबसे पहले इसको आप मैप के थ्रू समझिए, ठीक। यहां पर ब्रिटेन है, ब्रिटेन की कॉलोनी है इस पूरे नॉर्थ अमेरिका अमेरिका में, ठीक। और यहां पर दो स्टेट हैं जो एक दूसरे से लग रहे हैं, एक आपका ये कनाडा का स्टेट है और दूसरा आपका ये क्या है, एक आपका क्या है कनाडा का स्टेट है और दूसरा नीचे ये क्या है, अमेरिका है। दूसरा ये नीचे क्या है, अमेरिका है। तो ब्रिटेन यानी यूनाइटेड किंगडम से इस पूरे नॉर्थ अटलांटिक ओशन को क्रॉस करते हुए आप कहां पहुंचेंगे, अमेरिका पहुंचेंगे। और जब भी ज्योग्राफिकल दूरी अधिक होगी, जब भी भौगोलिक दूरी अधिक होगी तो वहां पर एडमिनिस्ट्रेशन को सही तरीके से चलाने में कहीं ना कहीं परेशानी आएगी। ठीक, आखिर ऐसा क्या हुआ कि अमेरिकन रेवोल्यूशन जो है वो क्या होने लगा, एक अमेरिका में लोगों ने एक रेवोल्यूशन स्टार्ट करना शुरू कर दिया या उन्होंने धीरे धीरे इस चीज को करना शुरू कर दिया, तो कुछ तो उसके कारण रहे होंगे। तो उसमें अलग अलग धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक अलग अलग कारण आते हैं। ठीक, जैसे ब्रिटेन के जो लोग थे वो एंग्लिकन मत को मानने वाले थे, जबकि अमेरिकी जनता जो है वो प्यूरिटन मतावलंबी थी, प्यूरिटन रिलीजन को मानने वाले थे, मतलब थोड़ा सा वो लोग एडवांस थे रिलीजन के बेसिस पे। अमेरिका से अमेरिका में बहुत सारे ऐसे लोगों को ब्रिटेन से भेजा जाता था जो वहां पर या तो किसी मामले में कन्विक्ट हो जाते थे या फिर जिनको वहां से देश निकाला मिल जाता था। तो वहां के लोगों ने, अमेरिका में रह रहे लोगों ने, निर्वासित लोगों ने धीरे धीरे अपना एक कल्चर स्टार्ट कर दिया, अपना एक धर्म स्टार्ट कर दिया और वो लोग प्यूरिटन धर्म को क्या करने लगे, मानने लगे। सुनते चलिएगा बस ध्यान से, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। ठीक है, ब्रिटेन का जो समाज है वो क्या है, वो कहीं ना कहीं फ्यूडलिस्टिक सोसाइटी है, सामंतवादी और कुलीन व्यवस्था पर आधारित है। जबकि अमेरिकी समाज जो था वो क्या था, थोड़ा सा एक डेमोक्रेटिक नेचर का था, एक इक्वालिटी बेस्ड था, यानी एग्लिटेरियन था और डेमोक्रेटिक सिस्टम था। तो कहीं ना कहीं एक इक्वालिटी का पुट अमेरिका के लोगों में पहले से ही विद्यमान था। ठीक, फ्रांस के भी उपनिवेश थे अमेरिका में और ब्रिटेन के भी उपनिवेश थे। जो कनाडा का बॉर्डर मैं आपको दिखा रहा था, इस कनाडा बॉर्डर पे फ्रांस का आधिपत्य था और फिर एक वॉर हो जाता है, आपको पता है वो वॉर कब से कब तक होता है, वो वॉर होता है 1756 से 63 तक, जिसे हम कहते हैं seven years of war. Seven years of war या सेवन इयर्स वॉर कहते हैं। ये किसके किसके बीच होता है, ब्रिटेन वर्सेस फ्रेंच में। और इस कैनेडियन बॉर्डर पे जो उनको दिक्कत होती थी फ्रांसीसी सेना से अमेरिका को, वो दिक्कत खत्म हो गई क्योंकि फ्रांस इसमें हार जाएगा, ब्रिटेन क्या हो जाएगा, जीत जाएगा, और फिर दोनों के बीच पेरिस की संधि होगी। कल मैंने आपको ये बात बताई भी थी। तो कहीं ना कहीं शुरुआत में अमेरिका के जो लोग थे, अमेरिकी वासी जो थे, वो ब्रिटेन के सेना पर निर्भर थे, लेकिन जब इस कैनेडियन बॉर्डर का जो स्ट्रगल था, कनाडा के जो बाउंड्री का जो स्ट्रगल था, जब वो स्ट्रगल खत्म होता है तो उनके ऊपर डिपेंडेंसी क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो अब उनके अमेरिका वालों के अंदर ये बात आने लगेगी कि हमारा अपना भी क्या होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए। ठीक, इसी पॉइंट को यहां बताया गया है कि 1756 से 1763 के बीच जो बीच युद्ध होगा, उसके साथ ही ये भय क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा, क्योंकि पहले वो फ्रांसीसियों के विरुद्ध अपनी रक्षा करने में असमर्थ थे, लेकिन उसके बाद क्या होगा, वो इस चीज को लेकर क्या करेंगे, आगे चलने शुरू कर देंगे। अब ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सवाल तुमसे पूछ दिया जाएगा, क्या इस युद्ध पर टिप्पणी करते हुए प्रोफेसर पोलार्ड ने कहा था कि फ्रांस की पराजय ने अमेरिका वासियों की स्वतंत्रता की इच्छा को भड़काया। The defeat of France provoked the desire of American people for independence. पहले वो क्या थे, कहीं ना कहीं ब्रिटिश आर्मी पर पूरी तरह से निर्भर थे अपनी सुरक्षा के लिए, पर फ्रांस का जो खतरा था, जैसे ही वो सेवन इयर्स ऑफ वॉर पे खत्म होगा तो वो खतरा भी क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। तो अब उनको लगेगा कि यार हम लोग अपना सिस्टम क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं। और ब्रिटेन की जो पॉलिसी थी वो अमेरिका के लिए ठीक नहीं थी, उसको समझ लीजिए क्या पॉलिसी थी, क्या दिक्कत थी। तो ये सवाल पूछा जा सकता है 1756 से 1763 के बीच में सप्तवर्षीय युद्ध होगा, सप्तवर्षीय युद्ध हुआ था, इस पर सवाल आ सकता है। यह युद्ध खत्म होगा पेरिस की संधि से। यह युद्ध कौन से खत्म होगा संधि से? ट्रीटी ऑफ पेरिस की संधि से समाप्त हुआ और फ्रांस ने अपने सारे जीते हुए जो इलाके थे वो उसे ब्रिटेन को क्या करने पड़ गए, सौंपने पड़ गए। ठीक, अच्छा, व्यापार की अगर बात की जाए तो अमेरिका में लोग जो है वो इंग्लैंड के इंटरफेरेंस को बहुत ज्यादा पसंद नहीं करते थे। नेचुरल है, अगर कोई कंट्री है, अगर जैसे हम लोग अमेरिका ना सोच के आप थोड़े समय में भारत समझिए, जब हमारे ऊपर ब्रिटिशर्स ने कब्जा करना शुरू किया और वो हमारे ट्रेड में इंटरफेयर करना शुरू किए तो हमने भी तो उसका विरोध किया ना, चाहे वो सिराजुद्दौला रहा हो, चाहे वो मैसूर में टीपू सुल्तान रहा हो, चाहे वो मराठे रहे हों। तो अमेरिकन्स को भी लगता था कि ब्रिटिशर्स जो है वो हमें अपने यहाँ रूल नहीं करने दे रहे हैं, सेल्फ रूलिंग नहीं करने दे रहे हैं, हर चीज ब्रिटेन से क्या हो रही है, डिक्टेट हो रही है, हमें अपनी पॉलिसी को बनाने के लिए वो क्या कर रहे हैं, छूट नहीं दे रहे हैं, या हमें खुलकर काम करने को नहीं मिल रहा है। ठीक, और ये चाहते थे कि जो कुलीन वर्ग का शासन है वो क्या हो जाए, उसका अंत हो जाए। धीरे धीरे जो मिडिल क्लास होगा अमेरिका का वो चाहेगा कि ये चीज खत्म हो। ठीक है, अच्छा, सेवन ईयर वॉर हुआ, पैसा खर्च हुआ, वॉर में पैसा खर्च होता है। तो अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका, अमेरिकी जो सरकार थी, मतलब ब्रिटेन की जो अमेरिका पे सरकार थी, उसने कई तरह के टैक्स इंपोज किए क्योंकि पैसा चाहिए था। जब भी राज्य को पैसा चाहिए होता है, राज्य क्या करता है, टैक्स इंपोज करता है। पढ़े हो तुम ये चीज, भारत के इतिहास में भी देखा है तुमने। तो यहां पर क्या होगा, एक स्टैंप एक्ट लगाया जाएगा। अब ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछ दिया जाएगा। ठीक, उस समय ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे ग्रेनविल। ठीक है, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर कौन थे, ग्रेनविल, और उन्होंने एक एक्ट पास किया जिसे स्टाम्प एक्ट कहा गया 1765 में। ये क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि ब्रिटेन के किस प्रधानमंत्री ने स्टैंप एक्ट को पारित किया था, तो प्रधानमंत्री का नाम क्या था, ग्रेनविल नाम था। 1765 में स्टैंप एक्ट लगाया और 20 शिलिंग का आपको क्या करना पड़ता था, स्टाम्प लगाना अनिवार्य था। अब ये जो राशि थी ना ट्वेंटी शिलिंग, ये बहुत अधिक थी क्योंकि बहुत सारे लोग अपना लेटर वेटर भेजते थे, पेपर निकालते थे, पैम्फलेट निकालते थे। हर चीज पे अगर आप बीस शिलिंग का टैक्स देंगे तो वो टैक्स कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, ज्यादा हो जाएगा। नेचुरल है, अगर आप अमेरिका के अंदर रह रहे अमेरिकी वासी होते तो आप इस एक्ट का विरोध करते या नहीं करते, बताइए। इस एक्ट का विरोध करते कि नहीं करते, बताइए। बोलो भाई, बोलो बोलो बोलो, जल्दी बोलो। अच्छा, आपकी ये जो क्लास है ये वाईटी के ऊपर भी जा रही होगी और वाईटी पे जो बच्चे देख रहे हैं, पांच छह दिन में जितनी तैयारी कराऊंगा उसको अच्छे से पढ़ के चले जाइए, ठीक है। आपको 150 मार्क्स में से 75 लाना है मिनिमम पास होने के लिए, और इतने कम समय में जितनी चीजें पढ़ा रहा हूं उसको कंटेन करके जाइए, ठीक। जो बता रहा हूं, जहां जहां स्टार लगाता चल रहा हूं कि ये क्वेश्चन आ सकता है, उसको अच्छे से दिमाग में रख के जाइए और बड़े आराम से पेपर निकल जाएगा आपका। आपको बिल्कुल टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। पॉलिटी के लिए मैंने बता रखा है आपको, मैंने ऑलरेडी तीन घंटे की एक मेरी मैराथन पड़ी हुई है जो बिहार शिक्षक भर्ती के लिए कराया था, उसको आप कर लीजिएगा। वो आपको यूट्यूब में कमेंट बॉक्स में पिन भी मिल जाएगी, उससे आपका पॉलिटी 50-60% पॉलिटी क्लियर हो जाएगा। बाकी आपसे जो और चीजें पूछी जाती हैं, जो वर्ल्ड पॉलिटिकल सिनेरियो में पूछा जाता है, उस पर आपको कुछ क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाऊंगा, उनको करके चले जाइएगा, वहीं से आपका पेपर आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो जहां जहां बाकायदा स्टार लगा रहा हूं या कह रहा हूं कि यहां ऐसा सवाल पूछा जाएगा, उसे ध्यान से सुनते चलिए, ठीक। और जो लोग इनरोल होना चाहते हैं तो फ्री इनरोलमेंट हो रही है, आपको पता है, एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और जाकर उसमें से फ्री इनरोलमेंट वाले उसको क्या कर लेना है, क्लिक कर लेना है। फ्री आपका जो कोड है वो एफ आर डबल ई है, वो लगा देंगे तो आपको ये क्लासेस मिल जाएंगी। अभी आप इसे वाईटी पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। तो प्राइम मिनिस्टर ग्रेनविल ने क्या किया, फिर ये एक्ट पास किया और इसी के लिए क्या होगा, सैमुअल एडम्स नाम का लीडर होगा जिसने एक नारा दिया, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं, नो टैक्सेस नो रिप्रेजेंटेशन, या नो रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, नो टैक्सेस विदाउट रिप्रेजेंटेशन। ये अमेरिका की क्रांति का सबसे बड़ा स्लोगन बन गया, सबसे बड़ा नारा बन गया, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपसे पूछा जा सकता है कि प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस क्रांति से जुड़ा हुआ है, अमेरिका की क्रांति से। किसने ये नारा दिया, सैमुअल एडम्स नाम के व्यक्ति ने नारा इसका दिया, ठीक है। और इसके लिए फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट कार्रवाई करने के लिए कुछ कुछ रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशंस बनाए जाएंगे अमेरिका के लोगों के द्वारा। उन्हें कहा जाएगा स्वाधीनता के पुत्र और स्वाधीनता की पुत्रियां। इंग्लिश में इन्हें क्या बोलते हैं, इंग्लिश में बोलते हैं सन्स ऑफ लिबर्टी और डॉटर्स ऑफ लिबर्टी। यहां इंडिपेंडेंस हो गया, इसे लिबर्टी कहते हैं। Sons of liberty and daughters of liberty बोलते हैं। तो यह सवाल आ जाएगा कि sons of liberty, sons of liberty ये किस क्रांति से जुड़े हैं, या डॉटर्स ऑफ लिबर्टी किस क्रांति से जुड़े हुए हैं? तो कौन सी क्रांति है? American revolution. कौन सा रेवोल्यूशन है? अमेरिकन रेवोल्यूशन से जुड़ा हुआ है। क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? जल्दी बताओ, क्लियर है ये पॉइंट बताओ। अरे हो जाएगा बाईजू कुमार जी, परेशान मत होइए, हो जाएगा, जितना करा रहे हैं उतना करिए अच्छे से, ठीक है। थॉमस जेफरसन ने उपनिवेशों के विद्रोह करने के अधिकार का समर्थन किया और उनकी बढ़ती हुई स्वतंत्रता की इच्छा को प्रोत्साहन दिया। थॉमस जेफरसन एक वहां के राइटर हैं और उन्होंने क्या किया, इस बात को प्रोत्साहन दिया। इसी तरह से थॉमस पेन एक दूसरे राइटर हैं जिन्होंने कॉमन सेंस नाम की एक पत्रिका लिखी थी। थॉमस पेन ने क्या लिखा था? कॉमन सेंस नाम की पत्रिका लिखी थी। इसका एक और किताब है, जिस इसकी एक और बुक है जिसका नाम है राइट्स ऑफ मैन। तो आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि common sense, common sense and rights of man, rights of man, ये दोनों किससे रिलेटेड हैं बेटा? ये दोनों रिलेटेड हैं थॉमस पेन से। ठीक, किससे रिलेटेड है दोनों? थॉमस पेन से रिलेटेड है। यहां से क्वेश्चन आपका आ जाएगा। एक पढ़े लिखे मध्यवर्ग ने किस तरीके से वहां पे लोगों को अवेयर करने का काम किया, उसमें थॉमस पेन और थॉमस जेफरसन का बहुत बड़ा रोल माना जाता है। तो यह भी याद रखना कि थॉमस पेन और थॉमस जेफरसन दोनों थॉमस कौन सी क्रांति से जुड़े हुए हैं? अमेरिका की क्रांति से जुड़े हुए हैं। ठीक है, अमेरिका की क्रांति से जुड़े हुए हैं। क्लियर है बात? क्लियर है बात? बोलिए, क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? ठीक है, चलिए। इंग्लैंड के उस समय शासक थे, उनका नाम था जॉर्ज थर्ड। यह भी सवाल आपसे पूछा जा सकता है, अमेरिकी क्रांति के समय ब्रिटेन में किंग कौन था? George the third. Prime minister शुरू में ग्रेनविल था, फिर ग्रेनविल हटेगा तो उसके बाद लॉर्ड नॉर्थ वहां के क्या बन जाएंगे? प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगे। ठीक है, 1773 में चाय कानून के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को यह अधिकार दिया गया कि वो भारत से सीधे चाय का निर्यात कहां कर सकती है? अमेरिका की कॉलोनी में कर सकती है। इस बात को लेकर अमेरिका में लोग नाराज हो गए, क्योंकि अमेरिका में चाय का प्रोडक्शन भी होता था और उसको लेकर उनको लगा कि उनके व्यापारिक जो उनका अधिकार है उसके अंदर क्या हो रहा है, हस्तक्षेप हो रहा है, इंटरफेरेंस हो रहा है। इसीलिए जब चाय से लदा हुआ जहाज अमेरिका के बोस्टन बंदरगाह पर पहुंचा तो वहां के कुछ नागरिक आदिवासियों रेड इंडियन जैसे कपड़े पहनकर उस जहाज पे चढ़ गए। और रेड इंडियन में भी, रेड इंडियन में अलग-अलग ट्राइब थी। यहां पे जिस ट्राइब का उन्होंने नकल उतारा था वो मोहाक ट्राइब है अमेरिका की। रेड इंडियंस की अलग-अलग ट्राइब्स थी वहां पे, छोटी-छोटी कुल जैसा था वहां पे, उसमें एक क्लैन है जिसे हम मोहाक बोलते हैं। तो ये लोग मोहाक वासियों की वेशभूषा पहन के चढ़ जाएंगे बोस्टन बंदरगाह पे और वहां की चाय की पेटी उठा उठा के समुद्र में फेंकने लगेंगे। इस घटना को हम क्या बोलते हैं? इस घटना को हम बोलते हैं बोस्टन टी पार्टी। ये डेट थी 16 दिसंबर 1773। तो ये भी सवाल आ सकता है, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कब ये घटना घटी, तो सिक्सटीन्थ ऑफ दिसंबर 1773 को बोस्टन टी पार्टी। और ये भी सवाल आ सकता है कि रेड इंडियन में किसकी वेशभूषा पहनकर जो क्रांतिकारी थे वो बोस्टन बंदरगाह गए थे, तो किसकी वेशभूषा पहनी हुई थी? मोहाक। किसकी वेशभूषा पहनी हुई थी? मोहाक की। ठीक, यहां पर एक क्वेश्चन और समझ लो, यह भी सवाल पूछा जा सकता है कि Boston tea party, Boston tea party का नेतृत्व किसने किया था? तो नेतृत्व किया था सैमुअल एडम्स ने। किसने किया था? सैमुअल एडम्स ने किया था। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? बताओ भाई एप्लीकेशन वालों, पॉइंट क्लियर है? ठीक है, पॉइंट क्लियर है भाई? <clears throat> ठीक है, तो मोहाक नाम याद रखिएगा, रेड इंडियंस की एक ट्राइब है। ठीक, रेड इंडियंस की ही क्या है? ट्राइब है। और इसी घटना से कहते हैं कि अमेरिका की क्रांति की शुरुआत हो गई। धीरे धीरे ब्रिटिशर्स को भी समझ में आ जाएगा और अमेरिका के लोगों को भी समझ में आ जाएगा कि एक सीधी लड़ाई लड़नी पड़ेगी, उसके अलावा हमारे पास कोई चारा है नहीं। तो जितनी तेरह कॉलोनी थी, 5 सितंबर 1774 ईस्वी को इन तेरह कॉलोनीज के सभी रिप्रेजेंटेटिव्स एक साथ मिलेंगे फिलाडेल्फिया में। ठीक, और यहां पर एक सम्मेलन होगा, इंटरकॉन्टिनेंटल सम्मेलन होगा, महादेशीय सम्मेलन होगा, इसे हम फिलाडेल्फिया सम्मेलन भी कहते हैं। तो ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 5 सितंबर 1774। ठीक, तो एक इंपॉर्टेंट डेट है क्या? 16 दिसंबर 1773 बोस्टन टी पार्टी।
दूसरी इंपॉर्टेंट डेट है 5 सितंबर, टीचर्स डे के नाम से याद रखना। 5 सितंबर 1774 को क्या होगा? फिलाडेल्फिया समिट होगी। यहां पर सारे के सारे कॉलोनीज के लोग आएंगे, एक को छोड़कर, अभी आगे बताऊंगा, ठीक है। और फिर 8 अप्रैल 1775 को ब्रिटिश सेना और इनके बीच में लेक्सिंग लेक्सिंगटन में पहला संघर्ष होगा। तो यह सवाल आ जाएगा कि अमेरिकी क्रांति में पहला जो झगड़ा हुआ, पहला संघर्ष हुआ, वो कहां हुआ? तो कहां हुआ बेटा? लेक्सिंगटन में हुआ, ठीक। कहां हुआ? लेक्सिंगटन में हुआ, ठीक है। इसके पश्चात 4 जुलाई 1776 को फिलाडेल्फिया में दूसरा सम्मेलन बुलाया जाएगा। तो फिलाडेल्फिया की पहली समिट होती है 5 सितंबर 1774 को, ठीक है। और दूसरी जो समिट होती है वो 4 जुलाई 1774 को होती है। ये वाली डेट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी दिन को क्या बना दिया गया? स्वतंत्रता दिवस के तौर पे बनाया गया। तो फोर्थ ऑफ जुलाई को हम क्या कहते हैं? अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे भी कहते हैं। तो फिलाडेल्फिया में समिट होगी। थॉमस जेफरसन ने यह तैयार किया था स्वतंत्रता का घोषणा पत्र। यह सवाल पूछ देगा कि किसने तैयार किया। जॉर्ज वॉशिंगटन को अमेरिकी सेनाओं का सेनापति डिक्लेयर कर दिया गया, अमेरिकी सेनाओं का सेनापति डिक्लेयर कर दिया गया। तेरह कॉलोनीज का जो मिला के मिलीशिया बना, जो विद्रोही सेना बनी, उसका कमांडर किसे बना दिया गया? जॉर्ज वॉशिंगटन को बना दिया गया। और अब एक सीधी सीधी लड़ाई बैटल ऑफ सैराटोगा होगा, जहां पर ब्रिटिशर्स को पूरी तरह से क्या कर दिया जाएगा? हरा दिया जाएगा। तो यहां से अमेरिकन फ्रीडम स्ट्रगल शुरू होता है और 3 फरवरी सत्रह को पेरिस की संधि के द्वारा समाप्त होता है। यह सवाल पूछ देगा, अमेरिकी स्वतंत्रता संघर्ष कौन सी संधि से समाप्त हुआ? पेरिस की संधि से 3 फरवरी सत्रह को। फिर 87 में अमेरिका का संविधान बन गया, प्रथम संविधान था पूरी दुनिया में कहीं भी पहला देश था जिसने अपना क्या बनाया? संविधान बनाया। पहला देश था जिसने अपना क्या बनाया? संविधान बनाया। और एक तरह से इसने अब क्या किया कि किसी भी तरह से स्टेट का इंटरफेयर नहीं होगा, स्टेट का इंटरफेयर नहीं होगा, खासकर व्यापारी चीजों में। तो एडम स्मिथ नाम का एक वाणिज्यवादी था, कमर्शलाइज पे कमर्शलाइजेशन पे बात करने वाला राइटर था, उसने एक सिद्धांत दिया था। उस सिद्धांत को कहते हैं लेसेज फेयर, मुक्त व्यापार का सिद्धांत, यानी राज्य का कोई हस्तक्षेप व्यापार में नहीं होना चाहिए। एडम स्मिथ को वाणिज्यवाद का पिता भी कहा जाता है। अमेरिका ने उसी एडम स्मिथ के लेसेज फेयर सिद्धांत को और मजबूत करने का काम किया उन वाणिज्यवादी प्रतिबंधों के अंदर। तो यहां पर नोट करके एक चीज समझ लीजिएगा, एडम स्मिथ को क्या कहा जाता है भैया?
एडम स्मिथ को क्या कहा जाता है? इसे वाणिज्यवाद का पिता भी कहते हैं, कमर्शलाइज, फादर ऑफ कमर्शलाइजेशन भी कहते हैं, वाणिज्यवाद का पिता भी कहते हैं। और इसने कौन सा सिद्धांत दिया था? तो इसने लेसेज फेयर का सिद्धांत दिया था, मुक्त व्यापार का सिद्धांत दिया था। यह सवाल आपसे पूछ दिया जाएगा। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? फादर ऑफ इकोनॉमिक्स भी कहते हैं, ठीक है। क्लियर है पॉइंट? बोलो, क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? बताओ जल्दी। एसएसटी की एप्लीकेशन की क्लास शुरू तो हो गई, कर तो रहा हूं। ये क्लास दोनों जगह जा रही है बेटा, पहली क्लास है तो दोनों जगह जा रही है। क्लियर है पॉइंट ये? ठीक है, चलो नेक्स्ट देखो। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम का फ्रांस पे भी असर पड़ेगा। फ्रांस की सेना ने अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में ब्रिटेन के अगेंस्ट फ्रांस का क्या, फ्रांस ने क्या किया था? अमेरिका को सपोर्ट किया था। अभी फ्रेंच रेवोल्यूशन में पढ़ोगे कि 10 अरब डॉलर तक, डॉलर कह रहा हूं, 10 अरब लिवरे तक का क्या चढ़ गया था फ्रांस के ऊपर, कर्ज भी चढ़ गया था क्योंकि उसने सेना से मदद की, पैसे से मदद की। तो लफायते नाम का एक कमांडर था, फ्रेंच कमांडर था, उसके नेतृत्व में फ्रांस की एक छोटी सी सेना अमेरिका के लोगों के साथ मिलकर ब्रिटेन के अगेंस्ट लड़ रही थी। तो यह सवाल पूछ दिया जाएगा कि किस फ्रेंच कमांडर के अंडर फ्रांस की एक सेना ने अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया। ठीक, अब बात यह है कि लफायते के लीडरशिप में इन लोगों ने पार्टिसिपेट तो किया, लेकिन वही बात, लड़ किसके लिए रहे हैं? स्वतंत्रता संग्राम के लिए। किसके अगेंस्ट लड़ रहे हैं? राजशाही के विरुद्ध लड़ रहे हैं, ब्रिटेन की मोनार्की के अगेंस्ट लड़ रहे हैं, ब्रिटेन की एडमिनिस्ट्रेशन के अगेंस्ट लड़ रहे हैं। जब ये सैनिक अपने देश में वापस जाएंगे, फ्रांस वापस जाएंगे, तो इनके अंदर भी थोड़ा सा राष्ट्रवाद की भावना आएगी या नहीं आएगी? राजतंत्र के विरुद्ध लोकतंत्र की भावना आएगी या नहीं आएगी? बताइए, बोलो, लोकतंत्र की भावना आएगी या नहीं आएगी? हाँ बेटा, चारों से क्वेश्चन आएगा। इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन बहुत कम होंगे क्योंकि आपके सिलेबस में इकोनॉमिक्स नहीं है, एक आध दो टॉपिक ही है। सबसे ज्यादा क्वेश्चन आपको हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी से ही मिलने वाले हैं। ठीक है, देखो तैयार तो कर लोगे अगर करना चाहोगे तो, ठीक। अगर हथियार डाल चुके हो तो बात अलग है, हार मान ली हो तो बात अलग है। जब यार हम पूरी रात जग के तुम्हारे लिए नोट्स तैयार कर सकते हैं और अब लिख लिख के बता रहे हैं स्टार लगा के, अगर आपने हथियार डाल दिया है तो बात अलग है, ठीक। अगर नहीं तो फिर बने रहो, बिल्कुल आराम से पेपर क्लियर करोगे। मैं बता रहा हूं तुमको कि पेपर क्लियर हो जाएगा, ठीक। बाकी वो सब बातें आप कंपनी में फोन करके पता कर लीजिए जो भी आपको पूछना है। तो लफायते के नेतृत्व में फ्रांसीसी सैनिकों ने क्या किया, भाग लिया, और जब वो स्वदेश लौटे तो उस एब्सोल्यूट मोनार्की के अगेंस्ट क्या करेंगे, जनता को जागरूक करने का काम करेंगे। वर्ल्ड का पहला लिखित संविधान अमेरिका में आएगा, 1789 में आएगा, ठीक है। इसमें महिलाओं को भी संपत्ति का अधिकार मिला, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहां पर गलती होती है, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना भैया, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहां पर गलती होती है। क्या, महिलाओं को संपत्ति का अधिकार दिया गया, ठीक, उत्तराधिकार के कानून को भी क्या किया गया, जस्टिफाई कर दिया गया, लेकिन महिलाओं को मताधिकार से वंचित रखा गया, उनको राइट टू वोट नहीं था। तो विमेन्स को राइट टू प्रॉपर्टी दी गई थी, पर राइट टू वोट विमेन्स को नहीं दिए, दिया गया था, जो कि सही नहीं था। और आगे चलकर आप देखोगे कि अमेरिका में विमेन्स जो है सफरेगेट मूवमेंट के अंदर, सफरेज मूवमेंट के अंदर अपने लिए वोटिंग की डिमांड करेंगी, और फाइनली 1920 में जाकर यूएसए में महिलाओं को भी क्या मिलेगा, वोटिंग का राइट मिलेगा। तो विमेन्स को वोटिंग राइट कब मिला? Women's got voting rights in 1920, ठीक है, women's got voting right in 1920। Clear है? क्लियर है भाई? ठीक है, ठीक है। अमेरिका का इस पूरे रेवोल्यूशन का क्या-क्या असर पड़ेगा? अमेरिका एक रिपब्लिक बन गया और वहां पर मॉन्टेस्क्यू ने जो शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत दिया था, मॉन्टेस्क्यू की जो बुक थी उस बुक का नाम क्या था? दी स्पिरिट ऑफ लॉज, ना, कानून की आत्मा या विधि की आत्मा। इस स्पिरिट ऑफ लॉज में इसने बताया था कि शक्ति का पृथक्करण तीन चीजों में होना चाहिए, लेजिस्लेटिव में, एग्जीक्यूटिव में और जुडिशरी में। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका में सत्ता का विभाजन होना चाहिए। ये थ्योरी किसकी थी? मॉन्टेस्क्यू की थी। अमेरिकन रेवोल्यूशन के बाद आप फ्रेंच रेवोल्यूशन में भी इसका पूरा पूरा असर देखेंगे। तो इसके सिद्धांत को अपनाया गया और एक सरकार बनाई गई जो अलग-अलग अंगों के साथ, अलग-अलग बॉडीज के साथ क्या कर रही थी, काम कर रही थी। ठीक, तो पहला लिखित संविधान अमेरिका में बनेगा। महिलाओं को प्रॉपर्टी का राइट मिलेगा लेकिन वोटिंग का राइट नहीं मिलेगा। लोगों को लिबर्टी दी जाएगी कुछ हद तक और मताधिकार से महिलाओं को वंचित रखा जाएगा, पुरुषों को मताधिकार मिलेगा। ठीक, और साथ ही साथ एक रिपब्लिक बनेगा और मॉन्टेस्क्यू के सेपरेशन ऑफ पावर के बेसिस पे क्या होगा, रूल होगा। इंग्लैंड में भी आपको इसका असर देखने को मिलेगा। क्यों? ब्रिटेन की हार का जो दोष था वो जॉर्ज थर्ड के मत्थे चढ़ाया गया और उसका मोनार्क बनने का सपना चूर चूर हो जाएगा। लॉर्ड नॉर्थ जो कि उस समय ब्रिटेन के प्रेसिडेंट सॉरी प्राइम मिनिस्टर थे, उनकी मंत्रिमंडल बर्खास्त हो गई और उनकी जगह नए मंत्रिमंडल को क्या हुआ, जगह मिली। इंग्लैंड में और भी कई सारे रिफॉर्म किए गए, जैसे आयरलैंड की संसद को लगभग स्वतंत्र स्थान प्राप्त हुआ, उसके रिप्रेजेंटेटिव चुने गए। कैथोलिक आयरिश लोगों को भी वोटिंग का राइट दिया गया और जो आयरिश संसद थी वो वेस्टमिंस्टर संसद से जुड़ा। वेस्टमिंस्टर जो संसद है ये क्या है बेटा, ये ब्रिटिश पार्लियामेंट है। ये क्या है, ब्रिटिश पार्लियामेंट है। तो ये क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा कि ब्रिटेन की संसद को क्या कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है, वेस्टमिंस्टर पार्लियामेंट कहा जाता है। बताइए क्लियर है ये पॉइंट, क्लियर है ये पॉइंट, क्लियर है ये पॉइंट? ठीक, ये जो तेरह कॉलोनीज हैं अमेरिका की उनके नाम है, मैंने कल भी बताया था आपको। New Hampshire, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, New York, New Jersey, Pennsylvania, Delaware, Maryland, Virginia, North Carolina, South Carolina और जॉर्जिया। ये तेरह कॉलोनीज थी जो कि अमेरिका में क्या थी, बनाई गई थी। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, ये आपको याद होने चाहिए। इनका चाहिए तो आप फोटो भी ले सकते हैं, यहां से आपको सवाल देखने को मिल जाएगा। ठीक, पहला पॉइंट, ये सारे ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं। ये अभी आपसे सवाल भी बिहार के बीपीएससी टीआरई में ये क्वेश्चन भी क्या किया गया था, पूछा गया था। ठीक, मैंने एप्लीकेशन के बच्चों को ये जो प्रैक्टिस सेट दिया था उसमें ये सवाल भी दिया था कि संयुक्त राज्य अमेरिका में स्थापित होने वाली प्रथम अंग्रेज बस्ती, फर्स्ट इंग्लिश कॉलोनी जो वहां पर एस्टैब्लिश हुई वो कौन थी? James town, James town Virginia. ठीक, जेम्स टाउन कहां पर? वर्जीनिया में। ठीक, और वर्जीनिया मैंने आपको बताया था टोबैको के लिए बड़ा फेमस था। अमेरिका में दरअसल दो मुख्य कृषि उत्पाद थे अमेरिका में, उसमें चीनी और तंबाकू, sugar and tobacco. In fact America में जैसे स्टैंप एक्ट आया था, वैसे वहां पे शीरे पर, जो शीरा होता है चीनी का, उस पर भी टैक्स लगाया गया था, उसको शुगर एक्ट नाम ही दिया गया था, उसके भी खिलाफ थे। तंबाकू पे टैक्स लगाया गया था, हर छोटी छोटी चीज पर टैक्स लगाया गया था। और इसीलिए अमेरिका में नो टैक्सेशन की बात होगी कि नो रिप्रेजेंटेशन नो टैक्सेशन की बात होगी। ठीक है, वह कॉलोनी जिसने प्रथम भारतीय सॉरी प्रथम महाद्वीपीय कांग्रेस में भाग नहीं लिया, वो जॉर्जिया थी। जो पहला फिलाडेल्फिया समिट हुई थी, फर्स्ट फिलाडेल्फिया समिट हुई, वहां पर भाग नहीं ली इस कॉलोनी ने। किसने? जॉर्जिया ने भाग नहीं लिया। ठीक, यह घोषणा किसने की कि लोकतंत्र ऐसी सरकार होती है जो जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा हो। तो ये तो वैसे ही बड़ा फेमस है, ये भी क्वेश्चन आपका बीपीएससी में आया हुआ था, बीपीएससी में आया हुआ था अभी। तो ये किसका है? अब्राहम लिंकन का। डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस, यूएसए का जो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस आया था उसका लेखक कौन था? उसके लेखक थे बेंजामिन फ्रैंकलिन। ठीक है, अमेरिकी सेना ने साराटोगा का बैटल, ये बैटल का नाम याद रखिएगा, आपसे सीधा सवाल पूछ दिया जाएगा कि बैटल ऑफ सैराटोगा जो है वो कहां, किसके, कौन सी क्रांति से जुड़ा हुआ है? तो किस क्रांति से जुड़ा हुआ है? अमेरिका की क्रांति से जुड़ा हुआ है। सैराटोगा का बैटल हुआ 1777 में। और किस ब्रिटिश प्रधानमंत्रियों की नीति के कारण बोस्टन टी पार्टी हुई थी, बोस्टन चाय कांड हुआ था? लॉर्ड नॉर्थ की वजह से हुआ था। अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा का प्रारूप किसने बनाया था? यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। किसने बनाया था? थॉमस जेफरसन ने बनाया था। ठीक है, अमेरिका की स्वतंत्रता को इंग्लैंड ने मान्यता कब दी? 1781 में। और किस युद्ध में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा आत्मसमर्पण करने पर, आत्मसमर्पण करने के साथ ही इंग्लैंड की पराजय सुनिश्चित हो गई थी, वो थी यॉर्क टाउन। ठीक, ये नाम याद रखोगे लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्यों? लॉर्ड कॉर्नवालिस वो व्यक्ति था जिसको, जो इंडिया में भी किससे लड़ेगा? टीपू सुल्तान से इसने थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर किया था ना। टीपू सुल्तान से इसने क्या किया था? थर्ड एंग्लो मैसूर वॉर किया था। और लॉर्ड कॉर्नवालिस अमेरिका के रेवोल्यूशन में भी क्या कर रहा था? पार्टिसिपेट कर रहा था, पर वहां इसको हार का सामना करना पड़ा था क्योंकि अमेरिका के पास एक बेहतर सेनापति था, कौन? जॉर्ज वॉशिंगटन। फिर बाद में उनको क्या बना दिया गया? प्रेसिडेंट भी बना दिया गया। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? ठीक, तो एक बार तेजी से रिवाइज कर लीजिए, एक बार तेजी से रिवाइज कर लीजिए क्या क्या आपको याद रखना है। पहली बात, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम के कारण क्या क्या थे? तो उपनिवेशों में राजनीतिक स्वायत्तता नहीं थी, पॉलिटिकल ऑटोनॉमी नहीं थी, सारी चीजें ब्रिटेन से कंट्रोल हो रही थी। अमेरिका में एक पढ़े लिखे मध्य वर्ग का उदय हो जाएगा। ज्योग्राफिकल डिस्टेंस बहुत थी, इस वजह से कंट्रोल करने में दिक्कत आती थी, कोई भी चीज पहुंचने में काफी देर हो जाती थी, तो बैकअप देना क्या हो जाता था, मुश्किल हो जाता था। धार्मिक और सामाजिक व्यवस्था में मतभेद था। कैसे? धर्म में आपने देखा कि ब्रिटेन के लोग एंग्लिकन एंग्लिकन आ, उसमें बिलीव करते थे फेथ में, जबकि ये लोग प्यूरिटिन, अमेरिका के लोग प्यूरिटिन मतावलंबी थे, ठीक है। और सात वर्षीय जो युद्ध हुआ उसका भी बहुत तगड़ा प्रभाव पड़ा। क्यों पड़ा? क्योंकि सात वर्षीय युद्ध से फ्रांस का भय निकल गया और अमेरिका ने पूरा ध्यान ब्रिटेन से आजाद होने पर लगाया। लेखकों और प्रचारकों की भूमिका, जॉर्ज थर्ड की निरंकुश नीति और बोस्टन टी पार्टी, ठीक है। सप्तवर्षीय युद्ध कब से कब तक होगा? 1756 से 1763 के बीच में। किसके किसके बीच होगा? ब्रिटेन और फ्रांस के बीच होगा। कौन सी संधि से समाप्त हुआ? पेरिस की संधि से समाप्त हुआ। क्या इसका रिजल्ट रहा? फ्रांस को अपने जीते हुए जो जगह थे, जो क्षेत्र थे, वो छोड़ने पड़ गए और उसे अमेरिका से बाहर निकलना पड़ गया। इसीलिए फ्रांस चिढ़ा हुआ था। तो जैसे ही अमेरिकन रेवोल्यूशन होगा, फ्रांस क्या करेगा? अमेरिका को सपोर्ट करने लगेगा। लफायते के लीडरशिप में फ्रेंच आर्मी अमेरिका के साथ मिलकर ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट लड़ेगी, ठीक है, उनके अगेंस्ट लड़ेगी। पोलार्ड ने यह बात कही थी कि फ्रांस की पराजय ने अमेरिका वासियों की स्वतंत्रता की इच्छा को भड़काया। The defeat of France provoked the desire of American people for independence, ठीक है। फिर प्रधानमंत्री ग्रेनविल थे ब्रिटेन के, जिन्होंने स्टैंप एक्ट लगाया था, जिसमें 20 शिलिंग, कितना शिलिंग देना था? 20 शिलिंग देना था। कितना शिलिंग देना था? 20 शिलिंग देना क्या था? कंपलसरी था। और इस बात का विरोध होगा। साथ ही साथ और भी जो शुगर एक्ट इस टाइप के एक्ट लगेंगे, इसका विरोध होगा। विरोध करते हुए सैमुअल एडम्स ने यह नारा दिया, नो टैक्सेशन नो रिप्रेजेंटेशन, ठीक है, नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन का नारा दिया, ठीक है। और विरोध के को करने के लिए अमेरिका के अंदर sons of liberty and daughters of liberty जैसे विद्रोही संगठन बनाए गए और धीरे-धीरे लोगों को अवेयर करने का क्या होने लगा, काम होने लगा। सभी कॉलोनीज के अंदर एक तरह की मिलिशिया स्टार्ट होना शुरू हुई। इसी बीच में अमेरिका में कुछ जो बुद्धिजीवी वर्ग के लोग थे, जो मध्यवर्गीय लोग थे, वो लोग लेखों के माध्यम से, पेपर्स के माध्यम से, बुक के माध्यम से लोगों को अवेयर करने का काम कर रहे थे। इसमें दो लोगों के नाम इंपॉर्टेंट हैं, थॉमस पेन का और थॉमस जेफरसन का, ठीक। थॉमस पेन ने कॉमन सेंस पत्रिका दी और इस पत्रिका में उसने क्या किया, स्वतंत्रता की आवश्यकता पर बल दिया, राजतंत्र पर प्रहार किया। और थॉमस जेफरसन ने स्वतंत्रता की इच्छा को प्रोत्साहन देने का काम किया और विद्रोह का समर्थन भी किया। थॉमस पेन की एक और बुक का नाम याद रखिएगा, राइट्स ऑफ मैन, ये भी किसने लिखी है? थॉमस पेन ने लिखी है। यहां से भी सवाल आपका आ सकता है, ठीक है।
इंग्लैंड के उस समय शासक कौन थे? जॉर्ज द थर्ड थे, ठीक है। 1773 में चाय कानून में जब परिवर्तन किया गया तो इसका विरोध होगा अमेरिका में, नतीजा होगा कि रेड इंडियन की वेशभूषा पहनकर, मोहाक का वेशभूषा पहनकर लोग बॉस्टन के पोर्ट पे चले जाएंगे और चाय की पेटियां उठा के समुद्र में फेंकना शुरू कर देंगे। इस घटना को बोला गया बोस्टन टी पार्टी। तारीख थी 16 दिसंबर 1773। बोस्टन टी पार्टी का लीडरशिप किसने को लीड करने का काम किसने किया था? सैमुअल एडम्स ने किया था, ठीक है। उसके बाद 5 सितंबर सत्रह सौ चौहत्तर को फिलाडेल्फिया में एक समिट बुलाई गई और ऐसी ही समिट दूसरी बार बुलाई गई 4 जुलाई 1776 को, और ये वो डेट है जिस दिन अमेरिका ने अपनी स्वतंत्रता क्या कर दी, घोषित कर दी। फोर्थ ऑफ जुलाई को वहां पे इंडिपेंडेंस डे के तौर पे सेलिब्रेट किया जाता है। पहला जो संघर्ष होगा वो होगा लेक्सिंगटन में, ठीक है, और जॉर्ज वॉशिंगटन को सेनापति नियुक्त किया जाएगा, बाद में ये प्रेसिडेंट भी बनेंगे। 3 फरवरी 1783 को अगेन पेरिस की संधि से ये सारी चीजें समाप्त होंगी और 1787 में संविधान का निर्माण होगा जो कि 1789 में लागू हो जाएगा। जॉर्ज वॉशिंगटन को प्रथम राष्ट्रपति बनाया गया, ठीक, जॉर्ज वॉशिंगटन को प्रथम राष्ट्रपति बनाया गया। अमेरिका में व्यापार की दृष्टि में एडम स्मिथ का सिद्धांत फॉलो किया गया। कौन सा सिद्धांत था? यह था लेसेज फेयर का सिद्धांत, ठीक है, ठीक है, लेसेज फेयर का सिद्धांत था। अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम ने फ्रांस को भी प्रभावित किया। इस संग्राम में लफायते के नेतृत्व में फ्रांसीसी सैनिकों ने भाग लिया। जब वो स्वदेश लौटे तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अवेयर होकर लौटे और उसके आगे की बात जो है वो कि मताधिकार से वंचित किया गया, क्या उसका असर पड़ा। मॉन्टेस्क्यू के स्पिरिट ऑफ लॉस को इन्होंने फॉलो करना स्टार्ट किया। ये उनकी तेरह कॉलोनीज है और ये इसके कुछ पॉइंट हैं जिसमें कि पहला है कि संयुक्त राज्य अमेरिका में पहली जो अंग्रेज बस्ती बनी वो कहाँ बनी? वर्जीनिया में। और पहले वाले फिलाडेल्फिया समिट में जो नहीं शामिल हुआ वो था जॉर्जिया, ठीक है। क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? सुभान अली पहले पढ़ लो यार, जो पढ़ा रहे हैं पढ़ लो भाई, ठीक है। क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है भाई? क्लियर है ये पॉइंट? बोलिए, ठीक है। अब अब सुनिए ध्यान से, यूरोप में एक अलग चीज चल रही थी। क्या चल रही थी? यूरोप में फ्रांस में फ्रांस में 1774 में अमेरिका की क्रांति का असर यूरोप तक पहुंचेगा और 1774 में यूरोप में एक व्यक्ति राजा बनता है जिसका नाम था लुई सिक्सटीन्थ। ये बर्बन डायनेस्टी से बिलोंग करता था और बर्बन डायनेस्टी बहुत पुरानी डायनेस्टी थी, काफी समय से इन लोगों का रूल था। लुई सिक्सटीन 1774 में जिस कंडीशन में ये किंग बना उसकी कंडीशन बड़ी खराब थी। रीजन क्या था? इकोनॉमिक कंडीशन बिल्कुल भी ठीक नहीं थी। ठीक, फ्रांस पे ऑलरेडी 10 अरब लिवरे का कर्ज चढ़ा हुआ था, लिवरे का कर्ज चढ़ा हुआ था, जो कि फ्रांस के अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में सहयोग करने के कारण उसका एक बहुत बड़ा कारण था। दूसरा, राजा हैं तो इनकी एक्स्ट्रावेगेंसी कम नहीं हो रही थी, इनकी फिजूल खर्ची कम नहीं हो रही थी। इनका जो पैलेस था उसे बोलते हैं वर्सिले पैलेस। ठीक, वर्सिले पैलेस, वर्साय का महल, ये फ्रांस का राजशाही महल था। इसकी फिजूल खर्ची की वजह से, एक्स्ट्रावेगेंसी की वजह से, फिजूल खर्ची की वजह से दो अरब लिवरे का कर्ज और चढ़ा हुआ था। दो अरब लिवरे का कर्ज और चढ़ा हुआ था, यानी कुल देखिए आप बारह अरब लिवरे। लिवरे या लिवर क्या था? लिवरे या लिवर जो था ये क्या था? ये फ्रांस की मुद्रा थी, फ्रांस की करेंसी थी। ठीक, क्या थी ये? फ्रांस की करेंसी थी। 1794 में इसको क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया। मेरी क्लास है सात बजे तक चलेगी, आप बात कर लो वहां पे। ठीक, लिवरे या लिवर जो है ये क्या है? फ्रांस की करेंसी है। इसको 1794 में क्या किया गया था? समाप्त किया गया था। ठीक, अब आप एक बात बताइए, अगर आप राजा होते और आपका जो ट्रेजर है, आपका जो राजकोष है, ये क्या हो रहा है? खाली हो रहा है, तो मैंने क्या बताया, जब पैसा नहीं होगा तो आपको पैसा लाने के लिए नया टैक्स लगाना पड़ेगा कि नहीं लगाना पड़ेगा? नया टैक्स लगाना पड़ेगा या नहीं लगाना पड़ेगा? बोलो, नया टैक्स लगाना पड़ेगा या नहीं लगाना पड़ेगा? लगाना पड़ेगा। अब फ्रांस में दिक्कत क्या थी कि फ्रांस में अगर नया टैक्स इंपोज करना है, नया टैक्स अगर लगाना है, तो ये केवल अधिकार था किसके पास? स्टेट जनरल के पास। स्टेट जनरल को फ्रांस की तुम एक तरह से राजनीतिक संस्था समझ लो, ठीक, राजनीतिक संस्था समझ लो, परामर्शदात्री संस्था समझ लो, एडवाइजरी काउंसिल समझ लो। राजा स्टेट जनरल की मीटिंग बुलाता था, और इसी मीटिंग में नया टैक्स क्या हो सकता था, लग सकता था। ठीक है, ऐसी पिछली मीटिंग लुई फोर्टीन्थ के टाइम पे बुलाई गई थी 1614 में, और उसके बाद सीधे 1789 में इस तरह की मीटिंग बुलाई जाएगी। इसके बीच में कोई नए तरह का टैक्स नहीं लगाया जाएगा। ये जो स्टेट जनरल था, इस स्टेट जनरल में तीन अलग-अलग क्लास थे। इनको क्या बोला जाता था? ये फ्रांस के समाज में सामाजिक श्रेणी थी, सोशल क्लासिफिकेशन था। और ये जो सोशल क्लासिफिकेशन था, ये सोशल क्लासिफिकेशन कैसे चलेगा? ये काम के आधार पर चलता था, वर्ग के आधार पर चलता था। पहला जो वर्ग था उसे हम क्लर्गी बोलते थे या पादरी वर्ग बोलते थे। दूसरा जो वर्ग था उसे हम नोबल्स बोलते थे या अभिजात वर्ग बोलते थे, अभिजात वर्ग बोलते थे। और तीसरा जो वर्ग था, थर्ड स्टेट जो था, इसमें आम जनता होती थी, इसमें डॉक्टर्स होते थे, इसमें टीचर्स होते थे, प्रोफेसर होते थे, किसान मजदूर होते थे, व्यापारी लोग होते थे। ये सारे लोग थर्ड स्टेट में आते थे। इनको बोला जाता था फर्स्ट स्टेट, इनको बोला जाता था सेकंड स्टेट, और इन्हें क्या बोला जाता था? थर्ड स्टेट। इन्हें क्या बोला जाता था? Third state. ये जो पहले दो स्टेट थे ये टैक्स फ्री थे, इनको किसी तरह का टैक्स नहीं देना होता था। टैक्स का सारा भार किसके ऊपर था? थर्ड स्टेट के ऊपर। अब आप एक बात बताइए, अगर तीन बेटे हैं और एक ही बेटे के ऊपर घर का सारा खर्च लाद दिया जाएगा और दो बेटे जो है वो चुपचाप बैठ के रोटी तोड़ेंगे, ऐसे में जब पापा बुलाएंगे कि नया कुछ हमें इन्वेस्ट करना है या कुछ और पैसा चाहिए, तो पैसे का सारा भार तीसरे बेटे पे है, तो तीसरा बेटा कुछ बोलेगा कि नहीं बोलेगा? बोलेगा कि नहीं बोलेगा? बोलो, तीसरा बेटा कुछ बोलेगा कि नहीं बोलेगा? बोलो, बोलेगा ना। तो तीसरे स्टेट के लोग बोलेंगे कि हमें भी क्या चाहिए? पार्टिसिपेशन चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन में। हमें भी कि इनकी डिमांड क्या होगी? इनकी डिमांड क्या होगी? पार्टिसिपेशन इन एडमिनिस्ट्रेशन। हमें भी प्रशासन में क्या चाहिए? भागीदारी चाहिए। इस बात से राजा के साथ साथ दोनों लोग घबरा जाएंगे, स्टेट जनरल की मीटिंग नहीं हो पाएगी। ये लोग बोलेंगे कि बहुत हुआ सम्मान, अब देखो हम क्या करते हैं। ये लोग मिलके क्या करेंगे, वहीं वर्साय के महल में एक जगह इकट्ठा होंगे, वहां पे टेनिस वेनिस खेला जाता था, तो उस जगह को बोला गया टेनिस कोर्ट।
टेनिस कोर्ट, और यही टेनिस कोर्ट में ये लोग जुड़कर एक शपथ लेंगे। ये तारीख थी ट्वेंटियथ जून 1789 की, और ये शपथ लेंगे कि अब हम लोग जब तक संविधान नहीं बन जाएगा तब तक हम लोग नहीं रुकेंगे, और ये लोग अपने आप को डिक्लेयर कर देंगे नेशनल असेंबली। और यहां से फ्रांस की जनता का क्या होने लगेगा, विद्रोह शुरू हो जाएगा। और बास्तील नाम का जो रॉयल जेल था, उस बास्तील किले पे लोग क्या कर देंगे, धावा बोल देंगे। बास्तील किले का पतन हो जाएगा। किस डेट को, फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई 1789 को। और यहीं से आपका फ्रेंच रेवोल्यूशन क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा। ठीक, तो फ्रांस का जो स्वतंत्रता दिवस है वो क्या माना जाता है, 14 जुलाई 1789। तो फ्रेंच रेवोल्यूशन का मोर और लेस बैकग्राउंड ये है। अब इसमें हमें जो चीज पढ़नी है फ्रेंच रेवोल्यूशन में, उस पर मैं आपसे बात करते चलूंगा। बताइए, शुरू किया जाए? बैकग्राउंड समझ गए? बैकग्राउंड समझ गए? बैकग्राउंड समझ गए? बोलिए, शुरू किया जाए? ठीक है, शुरू किया जाए। चलो, तो 1774 में लुई सिक्सटीन गद्दी पर बैठता है। वो मोनार्क है, फिजूल खर्ची है और एबल नहीं है। इसकी जो शादी हुई वो ऑस्ट्रिया की राजकुमारी मैरी एंटोनेट से हुई थी। ठीक, मैरी एंटोनेट से हुई थी। और मैरी एंटोनेट को लोग फ्रांस में बहुत पसंद नहीं करते थे, क्योंकि ये भी क्या थी, कहीं ना कहीं फिजूल खर्ची में अपने पति का बराबर क्या कर रही थी, साथ निभा रही थी। आपने एक फेमस कहानी सुनी होगी कि फ्रांस की जनता ने मैरी एंटोनेट से पूछा कि रोटी नहीं है खाने के लिए, हम लोग क्या करें, गिव अस ब्रेड जो है वो उन्होंने बोला। और इन्होंने बोला कि अगर रोटी नहीं है तो लोग केक क्यों नहीं खाते, मतलब इनको इतना भी नहीं पता कि क्या चीज़ महंगी है क्या चीज़ सस्ती है। बहरहाल ये कहानी है, ये कहानी रोम, रूस की रानी के लिए भी कही जाती है, इनके लिए भी कही जाती है। उस कहानी का क्रक्स ये है कि जो राजशाही थी वो राजशाही किसमें लगी हुई थी, फिजूल खर्ची में लगी हुई थी, एक्स्ट्रावेगेंसी में लगी हुई थी, है ना, <clears throat> एक्स्ट्रावेगेंसी में लगी हुई थी, ठीक है। और इसको आप ऐसे समझ लीजिए कि राजा के वर्साय महल में पंद्रह हजार से अधिक अधिक अधिकारी थे जिनका कोई काम ही डिफाइन नहीं था। पर चूंकि राजमहल बहुत बड़ा था तो इतने सारे अधिकारी वहां थे जो कि बहुत काम नहीं करते थे, और पूरे राजस्व का नौ प्रतिशत इन्हीं पर व्यय होता था। यानी आप सोच लीजिए कि अगर आपके पास सौ रुपए का रेवेन्यू आ रहा है तो आप नौ रुपए एक ऐसे लोगों पे खर्चा कर रहे हो जिनका कोई आउटपुट नहीं है, कोई जो है वो क्या नहीं है, उनका आउटपुट नहीं निकल कर आता है। ठीक है, क्लियर है? तो लुई सिक्सटीन के शासनकाल में अमेरिका के तेरह उपनिवेशों को ब्रिटेन से आजाद किया और दस अरब लिवरे का क्या चढ़ गया उनके ऊपर, कर्ज चढ़ गया। ठीक, आर्थिक संसाधनों की कमी ने राजा को जनता पर करों की वृद्धि के लिए बाध्य किया। ठीक, अच्छा, मोनार्की इतनी ज्यादा जबरदस्त थी कि लुई फोर्टीन्थ जब राजा था तो लुई फोर्टीन्थ अक्सर यह कहा करता था बातचीत में कि मैं ही राज्य हूं। ठीक, I am the state. अब यह सवाल पूछ दिया जाएगा कि मैं ही राज्य हूं, इस बात को किसने कहा था? तो याद रखिएगा यह बात किसने कही थी, लुई फोर्टीन्थ ने कही थी। यानी इससे यह पता चलता है कि फ्रांस में जो राजतंत्र था, जो मोनार्की थी, वो बहुत ही क्या थी, निरंकुश थी। वो सारे पावर अपने हाथ में रखने की कोशिश करते थे। वो लोग बहुत ही क्या थे, ऑटोक्रेटिक नेचर के थे, डिक्टेटर नेचर के थे। ठीक, I am the state, मैंने जो कह दिया वही क्या हो गया, कानून हो गया। हालांकि व्यवहार में कुछ संस्थाएं थी जो काम कर रही थी, ठीक है ना, जैसे स्टेट जनरल पार्लियामेंट्री ऑर्गेनाइजेशन था, लेकिन इसकी 1614 के बाद अगले 175 साल तक कोई बैठक ही नहीं हुई इसकी। तो स्टेट जनरल एक पार्लियामेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है पर उसकी बैठक ही नहीं होती, जबकि नए टैक्स लगाने की जिम्मेदारी स्टेट जनरल पे होती थी। राजा की निरंकुशता और स्वेच्छाचारिता पर शासन लगाने के लिए फ्रांस में पार्लमा नाम की संस्था जरूर थी। ठीक है, फ्रांस में क्या था, पार्लमा नाम की संस्था थी, पार्लियामेंट का ये फ्रेंच नेम है। ठीक है, लेकिन लेकिन इस पे भी बहुत ज्यादा कोई बहुत असर पड़ता नहीं था। ठीक, इसमें कुल सत्रह पार्लिमा थे और इनका गठन न्यायालय के रूप में किया गया था। न्यायाधीशों का पद कुलीन वर्ग के लिए सुरक्षित होता था और यह पद वंशानुगत होते थे, यानी हेरिडेटरी होते थे। नोबल्स जो होते थे वही लोग इसमें क्या बन सकते थे, जज बन सकते थे। संस्था का नाम था पार्लिमा, पार्लियामेंट का फ्रेंच नेम है पार्लिमा। इनकी कुल संख्या कितनी थी, सत्रह। यहां से सवाल आ जाएगा कि उस संस्था का नाम बताइए जो फ्रांस में राजा की निरंकुशता पर अंकुश रखने के लिए बनाई गई थी, उसको चेक करने के लिए बनाई गई थी, उसके डिक्टेटरशिप को। संस्था का नाम क्या था, पार्लिमा नाम था। टोटल नंबर कितना था, सत्रह। पर यह कहने के लिए थी, व्यवहार में क्या था, इस पर भी राजा का कंट्रोल होता था। अक्सर राजा इस पे अपने मनपसंद के लोगों को क्या करता था, बिठाता था। रीजन, पार्लिमा में जो जज बनेगा वो नोबेल वर्ग से होना चाहिए और नोबेल वर्ग और राजा के आपस में संबंध क्या होते थे, अच्छे होते थे। क्लियर है? लिवरे बेटा फ्रांस की मुद्रा है, जैसे हमारी मुद्रा है ना रुपया, हमारी मुद्रा है ना रुपया, वैसे ही फ्रांस का जो रुपया होता था उसको लिवरे कहते थे। फ्रांस में जो पैसा चलता था, जो क्वाइन चलता था, जैसे हमारे यहाँ अठन्नी चवन्नी होती है, वैसे फ्रांस में सू नाम से पैसा चलता था। ठीक है, सू नाम से पैसा चलता था। क्लियर है भाई?
सर मैंने HTET एनसीईआरटी से नहीं आती। बिल्कुल, ये जो क्लास मैं ले रहा हूं ये क्लास DSSSB वालों के लिए भी super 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 important class है। HTET की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए बहुत ही एकदम एक नंबर की क्लास है। जो बच्चे ईएमआरएस की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। क्लास पे बिहार लिखा हुआ है पर ये DSSSB, EMRS और HTET के अंदर इक्वली इंपॉर्टेंट क्लास है। यही सब सवाल आपसे भी पूछा जाएगा, ठीक है। क्लियर है ये पॉइंट यहां तक? क्लियर है ये पॉइंट यहां तक बताइए। हो जाएगा रोनित जी, हो जाएगा, परेशान मत होइए। क्लियर है बेटा? क्लियर है बच्चा? देखिए मैं एक चीज बता दूं, मैं आप लोगों की सीरियसनेस देखूंगा कि आप अपने एग्जाम को लेकर कितने सीरियस हैं, क्योंकि आधे लोगों ने तो पहले ही हथियार डाल दिया सुन के कि चार तारीख से पेपर है, पर हम टीचर हैं, हम लोग अंतिम समय तक हार मानने वाले तो हैं नहीं। तो अगर मैं अगले चार दिन मेहनत करने के लिए तैयार हूं, रात भर जग के आपका नोट्स बना रहा हूं, फिर आपको पढ़ा रहा हूं, अभी रात में आठ से दस भी क्लास लूंगा। जो लोग आठ से दस वाली क्लास में जुड़ना चाहते हैं उसमें जाके तुरंत फ्री इनरोलमेंट वाले में है, उसमें जाके अपने आप को इनरोल कर लो। और फिर बोल रहा हूं, पॉलिटी की क्लास डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगी है, पढ़ लेना। आधे से ज्यादा पॉलिटी तुम्हारी उस तीन घंटे की मैराथन से तैयार हो जाएगी। बाकी जो तैयार कराना वो हम तैयार करा देंगे। आप अपनी सीरियसनेस देख लीजिए। कमेंट बॉक्स में तो आके लोग लिख देते हैं पकड़ पकड़, आता नहीं है तुमको कुछ, तो वो उनको छोड़ दीजिए, उनको कुछ नहीं आता, उनके जीवन का तय है, उनका कुछ नहीं होने वाला। आप अपना देखिए कि आप करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। निगेटिव बोलने वालों की कमी तो दुनिया में वैसे भी नहीं है, तो उन पर क्या ध्यान दिया जाए, ठीक। अब फिर देखिएगा, एटीन सेंचुरी तक फ्रांस की जो सोसाइटी थी वो तीन स्टेट में बट गई थी, तीन श्रेणियों में बट गई थी, ठीक है, तीन श्रेणियों में बटी हुई थी। पहले स्टेट में मैंने आपको बता दिया, फर्स्ट स्टेट में कौन थे? The first state consisted of the priest और क्लर्गीज। इनमें लगभग लगभग एक लाख तीस हजार लोग थे प्रथम स्टेट में। प्रथम स्टेट में पादरी वर्ग था और उसमें लगभग क्या थे, एक लाख तीस हजार लोग थे, ठीक है। दूसरा जो वर्ग था वो अभिजात वर्ग का था, जिसमें लगभग अस्सी हजार परिवार या चालीस लाख के आसपास इसके अंदर व्यक्ति थे। और ये दोनों वर्ग जो थे वो क्या थे, टैक्स फ्री थे। Both these classes were free from the taxes. तो टैक्स का सारा जो भार है वो तीसरे वर्ग पे आ जाएगा, है ना। उस समय फ्रांस की जनसंख्या लगभग कितनी थी, ढाई करोड़ थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहां से सवाल आपसे पूछा जा सकता है कि फ्रांस की क्रांति के समय फ्रांस की जनसंख्या कितनी थी, 2.5 करोड़ थी। फ्रांस की कुल भूमि का 40 परसेंट पहले दो वर्ग के पास था, 90 परसेंट जनता तीसरे स्टेट में आती थी जिनके पास कोई विशेषाधिकार नहीं था। 90 प्रतिशत जनता थर्ड स्टेट में आती थी, इनके पास कोई विशेषाधिकार नहीं होता था और इनको ही टैक्स का सारा भार क्या करना पड़ता था, उठाना पड़ता था, ठीक है।
इनमें से जो पढ़े लिखा, जो धीरे धीरे सोसाइटी के अंदर एक एजुकेटेड मिडिल क्लास आया, जिसमें व्यापारी वर्ग आया, शिक्षक वर्ग आया, प्रोफेसर्स आए, दार्शनिक आए, फिलोसोफर्स आए, इन मध्य वर्ग को बुर्जुआ वर्ग बोला गया या बॉर्जेस बोला जाता है। तो मध्यम वर्ग क्या कहलाता था? बुर्जुआ वर्ग कहलाता था। और दुनिया की कोई भी क्रांति हो, चाहे वो अमेरिका की हो, फ्रांस की हो, रूस की हो, भारत में बात की जाए, ये जो पढ़ा लिखा मध्य वर्ग है, क्रांति की नींव यही मध्य वर्ग रखता है। ठीक, तो मध्य वर्ग को क्या बोलते थे? बुर्जुआ वर्ग भी कहा जाता था, बॉर्जेस भी कहा जाता था। क्लियर है भाई? क्लियर है भाई? बताइए, क्लियर है भाई? ठीक है, क्लियर है भाई। इसी ने क्रांति में अहम भूमिका निभाई थी। ठीक, किसानों की हालत बड़ी खराब होती थी। किसान जो है वो क्या होते थे कि उनको जो नोबेल्स होते थे उनकी जमीन पे काम करना होता था। अगर कोई किसान स्वतंत्र किसान है, सर्फ के तौर पे काम कर रहा है, वेसल नहीं है। वेसल का मतलब होता था जो सामंतों के अधीन काम करने वाला किसान, और सर्फ जो होते थे वो इंडिपेंडेंट फार्मर्स होते थे, पर उनको भी बहुत ज्यादा टैक्स देना पड़ता था। तो किसानों की स्थिति भी बहुत अच्छी नहीं है। एक कहावत थी, the nobles fight, the clergies pray and the people pay. ठीक, ये फ्रांस के क्रांति का बहुत तगड़ी कहावत है कि नोबेल्स जो हैं वो लड़ते हैं, पुजारी पूजा करते हैं और जनसाधारण उनके लिए क्या करते हैं, खर्च जुटाने का काम करते हैं। Nobles fight, clergies pray and people pay. ठीक, अगर आप एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे कि नोबेल्स जो है ना, नोबेल्स, इनकी जो तुलना की गई है वो मकड़ी से की गई है। इनको मकड़ा बोला गया है, स्पाइडर बोला गया है। स्पाइडर क्या करता है? स्पाइडर अपने प्रे के इर्द गिर्द क्या करता है? जाल बिछा लेता है, फिर उसका क्या करता है? खून चूसता है, और उसका खून चूस के उसको क्या कर देता है? खाली कर देता है। तो नोबेल्स की तुलना मकड़ा से की गई है, जबकि किसान को क्या बोला गया है? किसान को मक्खी कहा गया है, और ये मक्खी का क्या करते हैं? खून चूस लेते हैं। तो nobles fight, clergies pay, pray and people pay. ठीक है, ये कहावत थी वहां की। अच्छा, टैक्स कलेक्शन भी एक तरीका ऐसा नहीं था कि एक सही वे में टैक्स कलेक्ट किया जाए। हर पांच छह साल बाद टैक्स को रिवाइज करने का एक तरीका बनाया गया था। हर पांच छह बाद फ्रांस की जो सरकार थी वो पूंजीपतियों को कर वसूलने का ठेका दे देती थी। जो ज्यादा बोली लगाकर ये ठेका ले लेता था उसे ही कॉन्ट्रैक्ट क्या होता था, दे दिया जाता था। आप इमेजिन कीजिए हर पांच छह साल बाद लोगों को बुलाया जाए और बोला जाए कि भैया हम ना बोली लगा रहे हैं, जो ज्यादा पैसा दे देगा वो टैक्स कलेक्ट करेगा। तो भाई एक बात बताओ, जो ज्यादा पैसा देके इस कॉन्ट्रैक्ट को हासिल करेगा वो किसानों से और ज्यादा पैसा लेगा कि नहीं लेगा? और ज्यादा पैसा वसूलेगा ना कि कम वसूलेगा? और ज्यादा वसूलेगा ना। <coughs> बोलो, वसूलेगा ना। तो इनको टैक्स फार्मर कहने लगे। ये पूंजीपति क्या कहलाने लगे? टैक्स फार्मर कहलाने लगे। और ये क्या करते थे, ये अपने किसानों से ज्यादा से ज्यादा पैसा लेते थे, सरकार को एक सर्टेन अमाउंट जो भेजनी होती थी वो भेज के बाकी पैसा अपने जेब में रख लेते थे। इसीलिए इनकी तुलना किससे की गई? मकड़ी से की गई या मकड़ा से की गई। ठीक है, किसानों को एक तरह का लैंड रेवेन्यू देना होता था जिसे टाइल बोलते थे। आपकी एससीईआरटी में टैले दे रखा है, पर इसे क्या बोला जाता था? टाइल बोला जाता था। ठीक है, क्या बोला जाता था? टाइल, टाइल बोलते थे। ये कौन करता था? ये जो है ये प्रत्यक्ष कर था, प्रत्यक्ष कर था, और ये राज्य को देना होता था, राज्य को दिया जाने वाला कर था। इसके अलावा चर्च जो है वो टाइथ नाम का टैक्स लेता था। चर्च जो है वो क्या करता था? टाइथ नाम का टैक्स लेता था। ये रिलीजियस टैक्स था, ये भी डायरेक्ट टैक्स था, पर इसे रिलीजियस टैक्स ज्यादा बोलते हैं। ये क्या था? ये वन बाई टेन लिया जाता था, उपज का एक बटा दसवां हिस्सा लिया जाता था। किससे? किसानों से लिया जाता था। तो टाइथ क्या है? रिलीजियस टैक्स है। टाइल क्या है? स्टेट टैक्स है। ठीक, डिफरेंस समझ गए। टाइल क्या है? राज्य को दिया जाने वाला कर है जो नोबल्स कलेक्ट करते थे, और टाइथ चर्च वसूल करता था किसानों पे लगा के। यानी किसान राज्य को भी टैक्स दे रहा है और चर्च को भी टैक्स दे रहा है, उसकी दोनों तरफ से मौत हो रही है। ठीक है, और कई तरह के इनडायरेक्ट टैक्स भी होते थे। नमक पे टैक्स होता था, टोबैको पे टैक्स होता था, रोजमर्रा की जरूरतों पे टैक्स देना पड़ता था। ठीक है, व्यापारिक क्रियाकलाप पे भी तरह तरह के प्रतिबंध लगाए गए थे, कई तरह के रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए थे, कई तरह के सामंतवादी कर लगाए गए। ठीक है, गिल्ड्स पे पाबंदी लगाई गई कि वो अपने तरह से कानून नहीं बनाएंगे, उनको जो कानून राज्य बनाकर देगा वही देगा। पोर्ट पे जिनका जहाज आता था उस पर अलग टैक्स लगता था। तो पचहत्तर तरह के टैक्स लगा के व्यापारी भी चाहते थे कि ऐसा होना चाहिए कि देश का व्यापार हर तरह के बंधनों से मुक्त कर दिया जाए। देखो वही एडम स्मिथ वाली बात आ रही है, लेसेज फेयर, कम से कम इंटरफेरेंस रखो ट्रेड में, स्टेट को न्यूनतम हस्तक्षेप करना चाहिए या हस्तक्षेप करना ही नहीं चाहिए व्यापारिक मुद्दों पे। क्लियर है पॉइंट?
क्लियर है पॉइंट? बेटा जो पढ़ा रहे हैं पढ़ लो, टेस्ट वेस्ट अटेम्प्ट करने का टाइम नहीं है आपके पास अभी, है ना। लास्ट वाले दिन कुछ क्वेश्चन कराऊंगा, सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन कराऊंगा, उसको पढ़ लेना। <clears throat> क्लियर है भाई? चलिए, फ्रांस में सभी तरह की स्वतंत्रताओं का अभाव था। भाई एक, एकदम सीधी बात है, अगर राजा निरंकुश है, अगर राजा निरंकुश है, अगर किंग जो है वो मोनार्कियल किंग है, तो आपको क्या लगता है ये स्वतंत्रता देगा क्या? ये स्वतंत्रता देगा? बताओ जरा। तो अगर किंग मोनार्क है, अगर वो ऑटोक्रेटिक है, अगर वो डिक्टेटर है, तो कोई डिक्टेटर कभी अपने लोगों को स्वतंत्रता देगा? नहीं देगा। इसलिए फ्रांस में क्या था? स्वतंत्रता का अभाव था। ठीक, आप फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं थी, फ्रीडम ऑफ राइटिंग नहीं थी, विचार की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं थी, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं था, धार्मिक स्वतंत्रता नहीं थी, चर्च का बड़ा कंट्रोल होता था, ऑफिशियल जो वहां का रिलीजन था वो कैथोलिक था, और जो लोग प्रोटेस्टेंट धर्म को मानते थे, जो लोग सुधारवादी धर्म को मानते थे, प्रोटेस्टेंट धर्म कैथोलिक धर्म के अंदर जो बुराइयां घुस गई थी, जैसे हमारे यहाँ जब सामाजिक और धार्मिक सुधार होता था तो धर्म के अंदर जो बुराइयां घुसती थी उसको सुधार करने के लिए लोग बोलते थे ना, तो उसी तरह प्रोटेस्टेंट धर्म जो था वो कैथोलिक धर्म के अंदर जो बुराइयां आ गई थी उनको दूर करने के पर्पस से एक धार्मिक सुधार आंदोलन चलाया गया, और उसके जो लीडर बने वो कौन बने? Martin Luther. लीडर कौन बने थे? मार्टिन लूथर थे। इनको माना जाता है कि ये क्या थे? प्रोटेस्टेंट धर्म के संस्थापक या प्रवर्तक माना जाता है। ठीक, मार्टिन लूथर को। भारत में यह काम किया था धार्मिक सुधार आंदोलन के समय किसने? दयानंद सरस्वती ने, जब उन्होंने हिंदू धर्म में जो बुराइयां घुस गई थी उसको दूर करने का प्रयास किया था, इसीलिए दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर कहा जाता है। ठीक, ठीक है, क्लियर है। फ्रांस में बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तारी का वारंट भी जारी हो जाता था, इसको कहते थे letters de cachet, letters de cachet. ठीक है, लेटर्स द कैचेट। ठीक, तो ये याद रखिएगा, लेटर्स डी कैचेट ये क्या है? ये है there was a warrant for arrest without charges. तो बिना अभियोग लगाए गिरफ्तारी का जो वारंट होता था उसे कहते थे लेटर्स द कैचेट। ये आपसे पूछा जा सकता है, ये आपसे पूछा जा सकता है, लेटर्स द कैचेट। तो इसके अगेंस्ट भी लोग क्या कर रहे थे? आवाज उठा रहे थे।
फिर आते हैं आपके वही मध्यवर्गीय बुद्धिजीवी वर्ग। तो फ्रांस में बहुत सारे लोगों ने अलग अलग तरीके से अपना रोल प्ले किया। तीन चार नाम बड़े इंपॉर्टेंट हैं जो आपको जानने हैं। उसमें एक है मॉन्टेस्क्यू। मॉन्टेस्क्यू क्या करेगा? शक्ति के विभाजन की बात करेगा, है ना, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका की बात करेगा। वॉल्टेयर, रूसो, ठीक, और इसके अलावा एक नाम आप जानते हो क्या? जॉन लॉक, जो आपकी एनसीईआरटी में है। तो लॉक, रूसो, मॉन्टेस्क्यू, वॉल्टेयर, ठीक, इसके अलावा दिद्रो और, और भी लोग थे, ठीक है। मॉन्टेस्क्यू ने अपनी किताब स्पिरिट ऑफ लॉज में क्या किया? स्पिरिट ऑफ लॉज में क्या किया? मॉन्टेस्क्यू ने अपनी बुक जो है स्पिरिट ऑफ लॉज में क्या किया? सरकार के तीन अंगों, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका को अलग अलग रखने के विषय में शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत को बताया। वॉल्टेयर ने क्या किया? चर्च, समाज और राजतंत्र के दोषों का पर्दाफाश किया। यद्यपि वह जनतंत्र का पक्षधर नहीं था, तथापि राजतंत्र प्रजाहित में होना चाहिए, इसका प्रबल समर्थक था। यह लाइन याद रखिए, यही सवाल सीधा सीधा उठ के आ जाएगा कि निम्नलिखित में उस व्यक्ति की पहचान करिए जो जनतंत्र का पक्षधर नहीं था, बल्कि राजतंत्र प्रजाहित में होना चाहिए, इस बात का समर्थक था। तो वो कौन व्यक्ति था? वॉल्टेयर था, ठीक। कौन सा व्यक्ति था? वॉल्टेयर था, ठीक है। तो although he was not in the favor of democracy, however he was a strong supporter of the monarchy, should be in the race ना, should be in the race, ठीक है। और रूसो, रूसो ने अपनी बुक लिखी, बुक का नाम था सोशल कॉन्ट्रैक्ट। रूसो जो है उसकी जो लाइन बड़ी फेमस है वो क्या है? उसकी जो लाइन है वो बड़ी फेमस है, क्या है? The man is born free but everywhere he is in chains. मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है, मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है परंतु वह बंधनों से जकड़ा होता है, होता है। ये लाइन किसकी है? ये लाइन है रूसो की। ये लाइन किसकी है? रूसो की है, ठीक। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इस वाली किताब में सामाजिक संविदा या सोशल कॉन्ट्रैक्ट में रूसो ने जनरल विल की बात की, सामान्य इच्छा, जनता की इच्छा की बात की कि राज्य को व्यक्ति द्वारा निर्मित संस्था और सामान्य इच्छा को संप्रभु माना है कि राज्य क्या है, व्यक्ति बनाते हैं, कोई राजा नहीं बनाता, और जनरल विल होना चाहिए, ठीक। तो वो जनतंत्र का क्या था, समर्थक था। दिदरो ने इंसाइक्लोपीडिया लिखी थी और उसमें उसने फ्रां-, क्रांति के विचारों का क्या किया, प्रचार भी करने का काम किया। ठीक, तो यहां से आपके सवाल बन जाएंगे। क्लियर है ना भाई? ठीक है। अच्छा, ऐसा नहीं कि राजा ने कुछ काम नहीं किया, उसने कोशिश की कि इकोनॉमी सुधारा जाए। तुर्गो, नेकर, इस टाइप के उसने क्या किए, अपने अर्थशास्त्री अपॉइंट किए कि चीजों को सुधारो। ठीक है, उसी में एक और अर्थशास्त्री था जिसका नाम था क्वेजनी और तुर्गो। इन अर्थशास्त्रियों ने समाज में आर्थिक शोषण और आर्थिक नियंत्रण की आलोचना करते हुए लेसेज फेयर को क्या किया, सपोर्ट किया। लेकिन इन लोगों को इनके पद से क्या कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा। यानी रिफॉर्म चाहते थे पर अपने हिसाब से चाहते थे, जनता के हिसाब से नहीं चाहते थे। तो तुर्गो, नेकर, क्वेजनी, जितने भी इकोनॉमिस्ट आए, इन इन्होंने जो भी बात कही, कुछ को माना गया, कुछ को क्या कर दिया गया, हटा दिया। जो राजा के हित की बात करेगा उसको मान लेंगे, जो जनता के हित की बात करेगा उसे क्या करेंगे, नहीं मानेंगे, है ना। 1688 में इंग्लैंड में ग्लोरियस रेवोल्यूशन हुआ था, इसका असर भी फ्रांस पर पड़ेगा। ग्लोरियस रेवोल्यूशन को कल मैंने बताया था ब्लडलेस रेवोल्यूशन कहते हैं, रक्तहीन क्रांति कहते हैं। 1688 में जब ग्लोरियस रेवोल्यूशन हुआ तो उस ग्लोरियस रेवोल्यूशन में जो राजा था ब्रिटेन का, वो पार्लियामेंट के अंडर काम करने के लिए रेडी हो गया। मतलब राजा प्रमुख होगा पर वास्तविक शक्ति किसके हाथ में आ गई, संसद के हाथ में आ गई। फ्रांस में भी लोगों ने इस तरह की डिमांड की कि राजा रहे कोई दिक्कत नहीं है, पर एक संविधान के तहत क्या होना चाहिए, शासन होना चाहिए। थर्ड स्टेट की डिमांड यही वाली डिमांड थी। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट बताइए, क्लियर है पॉइंट? ठीक है। फिर लफायते के बारे में तो आपने पढ़ ही लिया है कि वहां पर हुआ, तो इसने भी प्रेरणा स्रोत का काम किया। ठीक, अगर इन अ नटशेल एससीईआरटी के बेसिस पे अगर इन अ नटशेल मैं कारणों को देखूं तो राजनीतिक कारण, पॉलिटिकल में क्या है, निरंकुश और अयोग्य शासन, संसद की बैठक 175 साल तक हुई ही नहीं, अधिक बहुत ज्यादा सेंट्रलाइज्ड प्रोसेस था तो डिसेंट्रलाइजेशन नहीं था, पावर का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं था, ऑटोनॉमी नहीं थी, और मैरी एंटोनेट का भी उस पर प्रभाव तो था ही राजा पे। सामाजिक कारण की बात की जाए तो जो मध्य मध्यम वर्ग था उसमें उसके पास राइट नहीं थे। जो देखो, जो व्यक्ति पढ़ लिख लेता है उसको लगता है कि उससे भी सलाह मशवरा करना चाहिए। कभी भी देखना तुम घर में पापा लोग क्या करते हैं, सारा डिसीजन खुद से लेते हैं, ठीक। लेकिन घर में अगर कोई बड़ा बेटा है और वो अपना घर परिवार चला रहा है, ठीक ठाक कमाई भी कर लेता है, समय पे परिवार की जरूरत भी पूरी कर देता है, लेकिन अगर डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में उसको उसको नहीं शामिल किया जाएगा तो कहीं ना कहीं इस बात का उसको क्या होता है, मलाल होता है कि यार एक बार हमसे ही पूछ लिए होते। तो वो शुरू में हो सकता है कुछ ना बोले, लेकिन एक समय आएगा जब वो कभी ना कभी अपने बाप को जाकर ये बोल देगा कि पापा यार एक आध बार हमसे भी सलाह ले लिया करो, ठीक है आप मानते हैं। वो डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा है, वो अपना इन्वॉल्वमेंट चाहता है। वो डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा है कि पापा लोग तुरंत पलट के बोल देते हैं कि अब तुम सिखाओगे कैसे जीवन जीना है, क्योंकि पापा लोग अपने ईगो पे ले लेते हैं। वो कह रहा है कि भाई मैं भी पढ़ा लिखा आदमी हूं, मैं भी समझदार व्यक्ति हूं, मैं भी चीजों को चला रहा हूं, मैं भी चीजों को देख रहा हूं, हो सकता है मैं उसमें कोई नया पुट ऐसा दे दूं या एक नया एंगल दे सकता हूं सोचने का, या अगर कोई प्रॉब्लम खड़ी हुई है तो मैं उसको सॉल्व करने के लिए कोशिश कर सकता हूं, एक बार बात करने में कुछ बिगड़ता तो है नहीं। तो म्यूचुअल डिसीजन से जो चीजें होती हैं वो हमेशा क्या होती हैं, काम करती हैं। फ्रांस में दिक्कत क्या है कि वो जो मिडिल क्लास है, जो पढ़ लिख लिया है, उससे कुछ पूछ ही नहीं रहे और उसको अंदर से कोताही हो रही है कि यार हम शासन में है नहीं, इसलिए वो भड़क जाएगा, तो बोलेगा कि भाई हमें चाहिए एडमिनिस्ट्रेशन, हमें एडमिनिस्ट्रेशन में भागीदार बनाइए, पार्टिसिपेट करेंगे, हम लोग भी करेंगे, है ना, हम लोग भी क्या करेंगे, पार्टिसिपेट करेंगे। सामाजिक असमानता से असंतोष है, कृषकों की दयनीय स्थिति है, असमान कर प्रणाली है, बिल्कुल ही टैक्सेशन बढ़िया नहीं है, भूमि कर, धार्मिक कर, अन्य तरह के कई सारे कर हैं, और ये कर का बोझ केवल और केवल किस पे है, एक वर्ग पे है, तीसरा वर्ग है, उसी पर है बस। बेरोजगारी भी हो रही थी, बढ़ रही थी फ्रांस में, इकोनॉमिक कंडीशन खराब हो रही थी, तरह तरह के उस पर जो है वो क्या किए थे, कई तरह के उस व्यापार पे प्रतिबंध भी लगाए गए, ठीक। धार्मिक लोग, धार्मिक कह रहा हूं, जो दार्शनिक विचारधारा के लोग थे, फिलोसोफर्स थे, वो कह रहे हैं कि भाई ना हमें फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं मिल रही है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन नहीं मिल रहा है, हमारी स्वतंत्रता छीनी जा रही है, बिना किसी के ऊपर बिना मुकदमा चलाए आप उसको गिरफ्तार कर दे रहे हैं, लेटर्स द कैचेट दे दे रहे हैं उसको। तो इस पूरी चीजों में विदेशी घटनाओं ने भी क्या किया, प्रभाव डाला, जिसमें फ्रांस का रेवोल्यूशन और इंग्लैंड की गौरवपूर्ण क्रांति, इसने बहुत बड़ा रोल प्ले किया। क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट? क्लियर है पॉइंट बताइए, क्लियर है? बढ़े आगे। तो अब यहां से क्या होगा, लुई सिक्सटीन्थ बोलेगा कि भैया हमको टैक्स लगाना है, तुम बुलाओ यार सबको, ऐसे बात बनेगी नहीं। तो उसने 5 मई 1789 को 5 मई 1789 को उसने क्या किया, स्टेट जनरल की बैठक बुलाई। ठीक, अब स्टेट जनरल की बैठक में आप एक चीज समझिएगा जरा। स्टेट जनरल की बैठक में क्या होता था कि एक वर्ग जो था उसके 300 रिप्रेजेंटेटिव थे फर्स्ट स्टेट के, फर्स्ट स्टेट के 300 रिप्रेजेंटेटिव थे। सेकंड स्टेट के भी कितने थे, 300 रिप्रेजेंटेटिव थे। लेकिन जो थर्ड स्टेट था, लेकिन जो थर्ड स्टेट था उसके 600 रिप्रेजेंटेटिव थे। दिक्कत क्या थी कि जो वोट था ना, वो एक स्टेट, एक स्टेट इज इक्वल टू एक वोट था। मतलब अगर इन लोगों ने एक वोट दिया तो ये भी एक वोट देंगे और ये भी क्या करेंगे, एक वोट देंगे। अब इसमें दिक्कत क्या थी कि अगर इनके 300 वोट हैं, इनके 300 वोट हैं, तो इनके भी 300 ही वोट होंगे। क्यों? क्योंकि एक स्टेट से एक वोट आ सकता है एक बार में, पर पर्सन पर वोट नहीं है। अगर पर पर्सन पर वोट होता तो इनके पास 600 होते, इनके पास 300 होते, इनके पास 300 होते, तो शायद ये अपनी बात क्या कर लेते, मनवा लेते। क्यों? क्योंकि फर्स्ट और सेकंड स्टेट में भी सारे लोग खुश हों ऐसा जरूरी नहीं है। कुछ ऐसे भी पादरी वर्ग के लोग थे जो व्यवस्था से खुश नहीं थे और वो तीसरे स्टेट का समर्थन कर रहे थे। कुछ ऐसे सामंती परिवार के लोग थे जो उससे खुश नहीं थे नोबेल वाले सिस्टम से, और वो भी तीसरे वर्ग का क्या कर रहे थे, समर्थन कर रहे थे। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताऊं, आबे सीए, आबे सीए ओरिजिनली एक पादरी था, पर समर्थन किसका कर रहा था, थर्ड स्टेट का। मिराबो, मिराबियो जो था वो सामंत था, सामंत परिवार से था, पर समर्थन किसका कर रहा था, आम जनता का। और इन्हीं दोनों ने टेनिस कोर्ट की भीड़ को क्या किया था, लीड करने का काम किया था। तो नेचुरल है कि अगर आप थर्ड स्टेट में होते तो आप इस मीटिंग के होने से पहले राजा के सामने एक डिमांड रखते। क्या डिमांड रखते? तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने डिमांड रखी, इन्होंने मांग रखी कि हमें क्या चाहिए, हमें पर पर्सन पर वोट चाहिए। अब अगर ये मांग मान ली जाती तो इनका पलड़ा भारी हो जाता कि नहीं हो जाता, बताओ? इनका पलड़ा भारी हो जाता कि नहीं हो जाता, बोलो।
इनका पलड़ा भारी हो जाता। क्या लगता है तुमको राजा इनकी बात मानेगा? राजा इनकी बात मानेगा या ये दोनों राजा को मानने देंगे इनकी बात? नहीं मानने देंगे। वही हुआ, वही हुआ, है ना। क्या किया? तीसरे स्टेट ने लोकतांत्रिक सिद्धांत को आधार बनाकर सभी प्रतिनिधियों के लिए मत देने के अधिकार को मांगा कि हम क्या चाहिए। The third state demanded the right to vote for all the representatives on the basis of democratic principle and this demand was rejected by the king. ना, राजा इसके लिए क्या हो गया, तैयार नहीं हुआ। नतीजा होगा कि ये सारे लोग विरोध जताते हुए बाहर निकाल लेंगे। जब ये लोग पहुंचे मीटिंग के लिए तो वहां ताला लगा हुआ था। तो 20 तारीख को थर्ड स्टेट के प्रतिनिधि टेनिस कोर्ट में इकट्ठा होंगे और यहां पर क्या करेंगे, यहां पर क्या करेंगे, शपथ लेंगे कि जब तक एक संविधान नहीं बन जाएगा हम लोग राजा का शासन नहीं मानेंगे। और इन लोगों ने खुद को क्या डिक्लेयर कर दिया, नेशनल असेंबली डिक्लेयर कर दिया। क्या डिक्लेयर कर दिया, नेशनल असेंबली। याद रखना, टेनिस कोर्ट को लीड करने का काम leaders of tennis court assembly, tennis court assembly कौन कौन, आबेसीए और मिराब्यू। ये क्या थे, तीसरे दल का नेतृत्व कर रहे थे, थर्ड दल, थर्ड स्टेट का क्या कर रहे थे, नेतृत्व कर रहे थे, ठीक। और इसमें जो प्रेसिडेंट बनाया गया था टेनिस कोर्ट में, जो प्रेसिडेंट बनाया गया था वो बेली नाम के व्यक्ति को बनाया गया था। तो बेली क्या था, टेनिस कोर्ट की ओथ का प्रेसिडेंट बनाया गया था। थर्ड स्टेट को लीड करने का काम कौन कर रहा था, आबेसीए और मिराब्यू। आबेसीए बिशप था, पादरी वर्ग से था, बिशप था वो। और मिराब्यू क्या था, एक फ्यूडल परिवार से था, एक सामंती परिवार से था। याद रहेगा, याद रहेगा, याद रहेगा। नमस्कार राजेश जी, याद रहेगा, बताइए, ठीक है। तो मिराबे और आबेसीए इनका क्या कर रहे थे, नेतृत्व कर रहे थे, ठीक है। मिराबे जो है वो सामंत परिवार से था, फिर भी इनके पक्ष में था। फोर्टीन्थ ऑफ जुलाई 1789 को क्रांतिकारियों ने क्या किया, पेरिस स्थित राज्य के कारागृह बैस्टील को घेर लिया। बैस्टील का दुर्ग राजतंत्र की निरंकुशता का प्रतीक था। खाली इसमें सात कैदी थे। जो लोग राज्य के विरुद्ध काम करते थे उनको उठाकर कैद में डाल दिया जाता। जैसे फ्रांस में कुश्ती लड़ना मना था, मतलब जैसे मैं आपको चैलेंज नहीं कर सकता कि आओ चलो हम लोग फरिया लेते हैं कौन जीतेगा, डुएल नहीं हो सकते थे कि तलवारबाज घूमते रहते थे। मान लीजिए किसी का मूड खराब हो गया, किसी को चैलेंज कर दिया कि I challenge you to to a duel, अब हम दोनों लोग तलवार लड़ रहे हैं, जो जीतेगा वो, जो मर जाएगा वो हार जाएगा। फ्रांस में ये चीज़ मना थी, अगर कोई पकड़ लिया जाता था तो उठा के बेस्टील की जेल में डाल दिया जाता था। तो बेस्टाइल जो था, बास्तील जो था, वो फ्रांस का राजशाही राजकीय कारखाना था, फ्रांस की जेल थी, ऑफिशियल जेल थी। उसमें खाली सात कैदी थे जिस समय भीड़ ने अटैक किया, लेकिन लोग राजा से इतने चिढ़े हुए थे कि वो राजा के डिक्टेटरशिप का क्या था, सिंबल था। नतीजा होगा बास्तील को तोड़ मरोड़ के एकदम क्या कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। और इसीलिए फ्रांस में चौदह जुलाई को क्या मनाया जाता है, इंडिपेंडेंस डे मनाया जाता है। नेशनल असेंबली ने 27 अगस्त 1789 को मानव और नागरिक अधिकार, the declaration of the rights of man and citizen को क्या कर लिया, स्वीकार कर लिया। ठीक, क्या कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया। ये क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाएगा। ठीक है भाई, ये क्वेश्चन आपसे पूछ दिया जाएगा। 1791 ईस्वी में नेशनल असेंबली ने संविधान का प्रारूप तैयार कर लिया, जिसमें शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत को अपनाया गया और इस तरह फ्रांस में मोनार्की हटके संवैधानिक राजतंत्र क्या हो जाएगा, बन जाएगा। ठीक है, लेकिन लुई सिक्सटीन ने हार नहीं मानी थी, वो अभी भी ऑस्ट्रिया से बातचीत कर रहा था, प्रूजिया से बातचीत कर रहा था कि यहां पर चीजों को आप हमें सपोर्ट करके यहां पे बदल दीजिए। जैसे ही फ्रांस में लोगों को पता चला, फ्रांस की जनता अब तक दो गुट में बट, बट चुकी थी। एक गुट को कहा गया जैकोबिन्स, एक गुट को कहा गया जैकोबिन्स और दूसरे थे जिरोंडिस्ट। दूसरे कौन थे, जिरोंडिस्ट। तो जैकोबिन्स मेजॉरिटी में थे। तो जैसे ही जैकोबिन्स को यह बात पता चली, जैकोबिन्स ने क्या किया, 92 में नेशनल असेंबली ने ऑस्ट्रिया और फ्रांस और सेवाई के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी। इसमें जब सैनिक मार्च कर रहे थे, जब सैनिक अभियान कर रहे थे, तो वो एक गाना गुनगुनाते हुए जा रहे थे, एक सॉन्ग गा रहे थे। सॉन्ग का नाम था मार्सिले। सॉन्ग का नाम था मार्सिले। मैंने कल आपको कराया भी था यूट्यूब पे। और इसके जो राइटर थे उनका नाम था रॉजेट डी लाइल। ठीक है, रॉजेट डी लाइल इनका क्या था, नाम था। ठीक है, जैकोबिन क्लब पेरिस के भूतपूर्व कॉन्वेंट ऑफ सेंट जेकब के नाम पर रखा गया था, जिसका नेता था मैक्समिलियन रॉब्सपियर। तो जैकोबिन्स का लीडर कौन था, मैक्समिलियन रॉब्सपियर। ठीक, मार्सिले जो है ये बाद में फ्रांस का क्या बन गया था, राष्ट्रगान बन गया था। बाद में फ्रांस का राष्ट्रगान बन गया था। इसमें देखो आम लोग थे, दुकानदार, कारीगर, घड़ी बनाने वाले, नौकर, दिहाड़ी मजदूर, ये सब थे।
ठीक है, रॉब्सपियर ने धीरे धीरे कंट्रोल किया और इसने रेन ऑफ टेरर बनाया 1793 से 94 तक। इसने क्या किया, टेरर का पूरा शासन पूरी तरह से कंट्रोल किया, एब्सोल्यूट कंट्रोल करने की कोशिश की, तो उसे बोलते हैं रेन ऑफ टेरर। मतलब जो भी जैकोबिन्स के अगेंस्ट बोलेगा उसको उठा के गिलोटिन पे चढ़ा दिया जाएगा। गिलोटिन एक तरह की फांसी देने वाली सजा थी, बस उसमें क्या होता था कि जिसको भी सजा देनी होती थी उसका सर ऐसे लकड़ी पर रख देते थे, फिर ऊपर से एक आरा मशीन आती थी और आपका जो खोपड़ी है वो क्या हो जाता था, अलग हो जाता था। आप इससे अंदाजा लगाइए कि चौदह महीनों में लगभग सत्तर हजार, सत्रह हजार व्यक्तियों पर क्या किए गए, मुकदमे चलाए गए और उनको उठा के क्या कर दिया गया, फांसी दे दी गई। इक्कीस साल से अधिक उम्र के वालों लोगों को मतदान दिया गया। इस पॉइंट को समझ लीजिए। फ्रांस में क्या किया गया, फ्रांस में जो भी लोग थे, जो भी पीपल थे, इनको दो गुट में डिवाइड कर दिया गया। एक को बोला गया सक्रिय नागरिक, एक को क्या बोला गया बेटा, सक्रिय नागरिक बोला गया, एक्टिव सिटीजन बोला गया। एक को क्या बोला गया, एक्टिव सिटीजन। इसमें रखा गया पच्चीस वर्ष से ऊपर के सभी पुरुष, पच्चीस वर्ष से ऊपर के सभी पुरुष रखे गए इसमें, और कम से कम, कम से कम तीन दिन की, कम से कम तीन दिन की मजदूरी चुकाते हो, तीन दिन की मजदूरी चुकाते हो, तीन दिन का लेबर रेंट देते हो, और पच्चीस साल से उनकी उम्र क्या हो, अधिक हो, पच्चीस साल से उनकी उम्र क्या हो, अधिक हो, तीन दिन का क्या होंगे, क्या होंगे, लेबर रेंट चुकाते हो। और इसमें पच्चीस वर्ष से, पच्चीस वर्ष से कम के पुरुष, सभी महिलाएं और बच्चे, ये सब किसमें आ गए, ये आ गए इनएक्टिव सिटीजन में, इनएक्टिव सिटीजन में, निष्क्रिय नागरिक में। तो फ्रांस की जनता को सक्रिय और निष्क्रिय नागरिक में बांट दिया गया। ये जो एक्टिव सिटीजन थे यही लोग क्या कर सकते थे, वोट दे सकते थे। यही लोग क्या कर सकते थे, वोट दे सकते थे। तो टू पॉइंट फाइव करोड़ की जो जनता थी, जो धीरे धीरे बढ़ के टू पॉइंट एट तक पहुंच गई थी, उसमें से इलेक्टोरल कॉलेज बनता था, इलेक्टोरल कॉलेज बनता था, और वो लोग क्या करते थे, वो लोग सेवन फोर्टी फाइव मेंबर्स चुनते थे, 745 मेंबर्स चुनते थे और ये 745 मेंबर्स क्या कहलाते थे? नेशनल असेंबली कहलाते थे। क्या कहलाते थे? नेशनल असेंबली कहलाते थे। तो ये सवाल पूछ दिया जाएगा कि फ्रांस में नेशनल असेंबली में कितने मेंबर होते थे, तो कितने होते थे? 745। ये लोग आगे मिनिस्टर्स चुनते थे और ये मिनिस्टर्स राजा के साथ मिलकर क्या करते थे? काम करते थे। ठीक है, तो रॉब्सपियर ने क्या किया? रॉब्सपियर ने पूरी तरह से कंट्रोल करने का किया 21 साल से अधिक उम्र वालों को मतदान का अधिकार देकर। अब आपकी एससीईआरटी में 21 साल दिया है तो जैसा सवाल आए वैसा काम करना। नॉर्मली ये क्या था? 25 इयर्स था। ये बात किसमें दी हुई है? एनसीईआरटी में दी हुई है। तो यहां पर ध्यान दे लेना, अगर यहां पर 21 आए तो आप 21 कर देना। ठीक है, तो उनके पास संपत्ति हो या ना हो, चुनाव कराया गया 21 सितंबर, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। 21 सितंबर, ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है। 21 सितंबर को नवनिर्वाचित असेंबली को कन्वेंशन, राष्ट्रीय सभा बोला गया, नेशनल कन्वेंशन नाम दिया गया और ये राजा की सत्ता को समाप्त कर दिया गया। देशद्रोह के अपराध में लुई फोर्टीन्थ को, एक सेकेंड, लुई फोर्टीन ने लुई सिक्सटीन, लुई सिक्सटीन पर क्या चलाया गया? मुकदमा चलाया गया। लुई सिक्सटीन पर मुकदमा चलाया गया है ना, और इसको फांसी दे दी गई 21 जनवरी सत्रह सौ तिरानवे को। जिस जगह पे फांसी दी गई उसका नाम था Place de la Concorde. Place de la Concorde में क्या किया गया, इसको फांसी दे दी गई। ठीक, बिल्कुल होगा, बिल्कुल होगा राजेश, बढ़िया होगा, टेंशन ना लो, बिल्कुल ठीक है। तो इक्कीस, 21 सितंबर सत्रह सौ बानवे को क्या किया गया, नेशनल कन्वेंशन बनाया गया। इसी दिन फ्रांस को क्या किया जाएगा, <clears throat> गणतंत्र डिक्लेयर कर दिया जाएगा। रॉब्सपियर का जो आतंक का राज्य था वो 1793 में, एकदम अक्टूबर 1793 में अपने बिल्कुल एकदम हाईएस्ट पॉइंट पे था, पीक पे था। कन्वेंशन के द्वारा क्या किया गया, राष्ट्र की एकमात्र भाषा फ्रेंच डिक्लेयर कर दी गई, कानूनों को कलेक्ट करने का काम किया गया, उपनिवेशों में गुलामी प्रथा को खत्म करने का काम किया गया। 1792 में एक कानून पारित किया गया और उपनिवेशों में, उपनिवेशों में दास प्रथा, उपनिवेशों में दास प्रथा समाप्त कर दी गई। उपनिवेशों में दास प्रथा समाप्त कर दी गई थी। बाद में जब नेपोलियन आएगा तो वो फिर से शुरू कर देगा। 1804 में नेपोलियन दोबारा आरंभ करा दिया और फिर फाइनली 1848 में खत्म किया जाएगा। फाइनली पहली बार सत्रह सौ बानवे में लाया गया। एक नया कैलेंडर बनाया गया 22 सितंबर सत्रह सौ बानवे को नया कैलेंडर बनाया गया, है ना। लेकिन रॉब्सपियर का आतंक दिन ब दिन बढ़ता जा रहा था और अंत में रॉब्सपियर को भी क्या किया गया, फांसी, गिलोटिन कर दिया गया। रॉब्सपियर को भी क्या किया गया, गिलोटनाइज कर दिया गया, ठीक है। मैरी एंटोनेट का भी वही हश्र हुआ था। बाद में मैरी एंटोनेट को 16 अक्टूबर सत्रह सौ तिरानवे को फांसी <clears throat> दे दी गई थी। क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? बताइए, क्लियर है ये पॉइंट? क्लियर है ये पॉइंट? बोलो, ठीक है। चलिए, तो क्रांति में हुआ क्या? तो जैसा कि मैंने कहा दास प्रथा का उन्मूलन हो जाएगा। 1794 में कन्वेंशन ने दास मुक्ति कानून पारित किया। हालांकि बात, अच्छा मैंने 92 लिख दिया था, 94 है, 94, ठीक है। तो 94 में दास मुक्ति कानून आया, ठीक है। इमेंसिपेशन ऑफ स्लेव्स एक्ट आया कब? 1794 में नेशनल कन्वेंशन ने। आगे चलकर नेपोलियन के द्वारा समाप्त कर दिया गया। 1848 में अंतिम रूप से फ्रांसीसी उपनिवेशों में दास प्रथा का उन्मूलन किया गया। फाइनली नेपोलियन द्वारा समाप्त नहीं किया गया था, नेपोलियन द्वारा आरंभ कर दिया गया था, आरंभ कर दिया गया था, ठीक है।
Started by Napoleon. ठीक, अंतिम रूप से 1848 में क्या होगा, अंतिम रूप से 1848 में क्या होगा, इसको अंतिम रूप से 1848 में क्या होगा, इसको खत्म किया जाएगा। ठीक है, <clears throat> ठीक है। शिक्षा में भी परिवर्तन किया गया। पहले शिक्षा पे चर्च का कंट्रोल था, चर्च अपने हिसाब से लोगों को शिक्षा देता था। अब शिक्षा की जिम्मेदारी सरकार पे आ जाएगी और पेरिस यूनिवर्सिटी जैसी बहुत सारे क्या बनेंगे, संस्थान बनेंगे। ठीक, फ्रांस में एक नया कैलेंडर बनाया गया, इसमें ऋतुओं के आधार पर 12 महीनों में बांटा गया। उनमें नाम देखिए, ब्रूमेयर, थर्मिडार, ये सब क्या रखा गया, उनका नाम रखा गया। तो ऋतुओं के आधार पे क्या बना, वहां का कैलेंडर बना। ठीक, ऋतुओं के आधार पे क्या बना, कैलेंडर बना। समाज में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से महिलाएं भी शामिल हुई। इन्होंने the society of revolutionary and republican women नाम की संस्था बनाई। ओलंपे दी गूज, ये वो महिला थी जिन्होंने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। ओलंपे दी गूज ने जैसे declaration of declaration of citizen और मेन आया था, ओलंपे दी गूज ने उसी तरह से declaration of rights for citizen and women pass किया था। बाद में जैकोबिन्स की सरकार ने महिला क्लबों को बंद करने का काम किया, तो ओलंपे दी गूज ने उन पर आलोचना भी की और उसके बाद इनको भी क्या किया, जैकोबिन्स ने गिलोटनाइज कर दिया, इनको भी गिलोटिन पे चढ़ा दिया गया, यानी इनको भी फांसी दे दी गई। ओलंपे दी गूज जो है वो इंपॉर्टेंट नाम है, यह आपसे पूछा जा सकता है। फ्रांस में महिलाओं को मताधिकार लेने में बहुत समय लग गया। 1946 में जाकर फ्रांस में महिलाओं ने क्या किया, मताधिकार प्राप्त किया। ठीक है, फ्रांस की क्रांति का असर और भी जगहों पर देखने को मिलेगा। जैसे इंग्लैंड में क्या हुआ, संसदीय सुधार अधिनियम पास किया गया 1832 में, वहां पे जमींदारों की शक्ति खत्म की गई और जनता के लिए चीजों को थोड़ा आसान किया गया। आगे आप देखेंगे इंग्लैंड में चार्टिस्ट मूवमेंट भी शुरू हो जाएगा, मजदूर आंदोलन भी शुरू हो जाएगा। फ्रांस की क्रांति का प्रभाव यूरोप के बाकी देशों पर, पोलैंड पर, हंगरी पर, इन सब जगहों पर पड़ेगा, इटली पर पड़ेगा, प्रशा पर पड़ेगा और इटली और जर्मनी में राष्ट्रवाद का उदय होगा, उनके अंदर यूनिफिकेशन की क्या होगी, भावना आएगी। ठीक, इसका मतलब फ्रांस की क्रांति के बाद क्या होगा, rise of nationalism, rise of nationalism in Europe. और इसी यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय होगा और इसका दो देशों पे बहुत जबरदस्त असर पड़ेगा। एक तो इटली पर पड़ेगा और एक पड़ेगा किस पे, जर्मनी पर। तो इटली और जर्मनी का एकीकरण ये हम पढ़ेंगे आज रात 8 पीएम पे, ठीक है। तो 8 पीएम से 10 पीएम के बीच में हम लोग कोशिश करेंगे कि ये टॉपिक हमारा हो जाए कवर, ठीक है। आज मैंने आपको जो जो टॉपिक करा दिए उनमें हमने अमेरिकी क्रांति पढ़ ली, अमेरिकी क्रांति पढ़ ली, फ्रांस की क्रांति पढ़ी, फ्रांस की क्रांति पढ़ी, और अभी रात में हम पढ़ेंगे यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय, ठीक है, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। कल हम लोग पढ़ेंगे यूरोप में समाजवाद का उदय, यूरोप में समाजवाद का उदय पढ़ेंगे और रूस की क्रांति पढ़ेंगे, रूस की क्रांति पढ़ेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ हम पढ़ेंगे रात में first world war and second world war, second world war, ठीक, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकंड वर्ल्ड वॉर पढ़ेंगे। कल इसको खत्म कर लेंगे। वन आज तो थोड़ा डिटेल में कराए, कल और वन लाइनर और छोटा करूंगा, जो एकदम एग्जाम में आने वाला है बस वो निकाल के ले आऊंगा पढ़ाने के लिए। अच्छा, पॉलिटी के लिए फिर से सुन लीजिए। पॉलिटी के लिए आपको क्या करना है, वाईटी पर मेरी बिहार वाली मैराथन पड़ी हुई है, उसको पढ़ जाइए। बिहार टीआरई वाली मैराथन पड़ी हुई है, उसको पढ़ जाइए, ठीक है। तीन घंटे की क्लास है, इससे आपका मोर देन 50 टू 60% पॉलिटी हो जाएगा रेडी। बाकी जो और पूछे जाते हैं उस पर हम अलग से एप्लीकेशन पे चर्चा कर लेंगे, ठीक है। तो अभी रात में अभी थोड़ा जाइए, चाय वाय पी लीजिए, जो कुछ खाना वाना है तो खा लीजिए। उसके बाद आठ बजे मिलते हैं। आठ बजे हम लोग टॉपिक क्या करेंगे, यूरोप में राष्ट्रवाद का उदय। देखिए, अपने ऊपर भरोसा रखिए और जो पढ़ा रहा हूं उसको ढंग से पढ़ के जाइए। एक सौ पचास नंबर का आपका कुल पेपर होने वाला है, बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, इसको चूकिए मत। सेवेंटी फाइव आपको क्रॉस करना है और ये आप आराम से क्रॉस कर जाएंगे। सब्जेक्ट को बस अच्छे से पढ़ के चले जाइए, एलिमिनेशन मेथड से क्वेश्चन करके आइएगा। जैसे ही आप ये एस्टेट क्रॉस करेंगे, आपको वर्ग नौ दस ग्यारह बारह की बिल्कुल नई भर्ती, पिछले वाले में खाली रहेगी भर्ती हंड्रेड एंड टेन परसेंट, वो जुड़ के अगले आपको और ढंग की भर्ती मिल जाएगी। बिहार सरकार बहुत तेजी में है, दिसंबर से पहले पहले आप जो है वो पेपर दे लेंगे और अगले साल की शुरुआत में आप कहीं ना कहीं किसी स्कूल में लग जाएंगे।
जिन जो लोग पहले ही हार चुके हैं उनके चक्कर में मत पड़िए, उनका कुछ होना नहीं है, वो आपका भी कुछ नहीं होने देंगे। ऐसे लोगों से अगले पांच दिन थोड़ा दूरी बना के रखिए, ठीक है। अच्छे से पढ़िए और हिम्मत मत हारिए, थोड़ा अपने ऊपर भरोसा रखिए और जितना पढ़ाया जा रहा है उसको ढंग से पढ़ के जाइए, ठीक। चलिए मिलते हैं आठ बजे, टाटा बाय बाय, नमस्कार।